हेलो दोस्तों, आज हम SSC CHSL 2020 जो अगस्त 2021 में हुआ था, इसमें Reasoning में coding Decoding से आए हुए सारे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। इससे पहले मैं Reasoning में Reasoning सेट से आए हुए सारे क्वेश्चन सॉल्व करा चुका हूँ। उसमें कई लोग कमेंट कर रहे थे कि उन्हें coding Decoding की वीडियो चाहिए, तो ये वीडियो मैं आपके लिए लेके आ रहा हूँ। तो अब आपका काम है कि आप इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। कई लोग देखते हैं लेकिन लाइक कमेंट शेयर नहीं करते हैं, तो प्लीज़ शेयर करें। तो coding Decoding में हमने सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है जो मैं आपको बताऊंगा कि यहाँ पे आपको कोडिंग अल्फ़ाबेट की जो है वो पोजीशन याद होनी चाहिए। इससे पहले मैं कई सारी coding Decoding की बेसिक वीडियो भी बना चुका हूँ, उसमें मैंने बताया है क्या क्या पैटर्न आते हैं। तो यहाँ पर आपको ये अल्फ़ाबेट की पोजीशन याद होनी चाहिए, ठीक है। और दूसरा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि आपको अपोजिट याद होनी चाहिए। ए का जेड होता है, बी का वाई है, तो यहाँ पे कुछ ट्रिक्स मैंने बताई हैं, आप इससे याद कर सकते हैं। दूसरा यह है, ये मैं अपनी बेसिक वीडियो में बता चुका हूँ। दूसरा यह है, अगर आपको पोजीशन याद है तब भी आप अपोजिट निकाल सकते हैं। कोई भी जो अपोजिट होंगे, जो भी अल्फ़ाबेट, उनकी जो पोजीशन का सम होगा वो 27 होगा। आप देखेंगे जो भी अपोजिट है उनकी पोजीशन का सम 27। तो इस तरीके से भी आप याद कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखिए सबका सम जो है 27 है। तो यहाँ पे अपोजिट आपको याद हो जाएंगे। तो क्वेश्चन शुरू करते हैं। यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, एक निश्चित भाषा में हस्बैंड को A B D H N S U लिखा गया है, तो उसी भाषा में हाउस वाइफ को क्या लिखा जाएगा। तो यहाँ पे आप वीडियो को पूरा देखें, लास्ट तक देखें, क्योंकि इसमें बहुत सारे नए नए आपको लॉजिक दिखेंगे, नए नए पैटर्न दिखेंगे जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे आप देखेंगे हस्बैंड को लिखा गया, ये इस तरीके के क्वेश्चन में आप देखेंगे। सबसे पहले आप देखें जो आपके अल्फ़ाबेट यहाँ हैं वो भी वो यहाँ लिखे गए हैं। तो इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं क्रॉस पैटर्न हो सकता है, यानी कि इनकी पोजिशन को इधर उधर लिखा जा सकता है क्रॉस में। तो आ, लेकिन यहाँ पे आप ये चीज़ देख सकते हैं, यहाँ आपके कितने हैं, one two three four seven alphabet है और यहाँ हाउस वाइफ में ज़्यादा है। तो क्रॉस पैटर्न नहीं हो पाएगा, क्योंकि क्रॉस पैटर्न में आपका यह है कि आपके बराबर होने चाहिए, तभी आप आसानी से क्रॉस पैटर्न लगा सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखें जो लॉजिक है H U S B A N D है, ठीक है, ये लिखा गया है और इसको इसको लिखा गया है A B D H N S U. तो ये देखिए यहाँ पे जो लॉजिक है ये बहुत ही फेमस लॉजिक है, यानी कि इससे पहले सी जी एल में जो क्वेश्चन आए थे उसमें भी ये पूछा जा चुका है, ठीक है। मैंने उस समय बताया कि आप देखेंगे कि यही क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं, इसी पैटर्न में क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं, सॉरी क्वेश्चन नहीं लेकिन पैटर्न जो होता है, लॉजिक होता है, वो इन्हीं क्वेश्चनों में रिपीट होता है। तो यहाँ पे देखेंगे आप जो यहाँ पे अल्फ़ाबेट को लिखा गया है वो आपका इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखा गया है, यानी कि सबसे छोटा ए, उससे बड़ा बी, फिर डी, फिर एच, फिर एन, एस, फिर यू. तो कोड जो किया गया है इंक्रीजिंग ऑर्डर में किया गया। तो आसान सा लॉजिक है, लेकिन ये आपको याद रखना है कि इंक्रीजिंग ऑर्डर में यहाँ पे लिखा गया है, ठीक है। तो इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखा गया, तो आप सेम देखिए हाउस वाइफ को कैसे लिखेंगे, ठीक है। हाउस वाइफ को इंक्रीजिंग ऑर्डर में, यानी कि सबसे छोटा पहले कौन सा आएगा, सबसे छोटा ई है तो ई आ जाएगा। उसके बाद आप देखेंगे ई है तो डबल ई आ जाएगा। अब आपको ऑप्शन में भी ध्यान में देना है, ठीक है। जहाँ डबल ई होगा आपको पूरा सॉल्व नहीं करना, आपको लॉजिक जैसे पता चल गया तो आप ऑप्शन देख लीजिए। ऑप्शन देखेंगे तो आपका काम आसान हो जाएगा, आपका टाइम बच जाएगा। ऑप्शन देखेंगे ई ई से कौन सा स्टार्ट हो रहा है, आपका एक ही ऑप्शन है, थर्ड ऑप्शन जो ई ई से स्टार्ट हो रहा है, तो इसका मतलब आंसर यही होगा। तो आप आगे ये भी चेक कर सकते हैं। आप देखेंगे कि लास्ट में जो आ रहा है सबसे बड़ा लेटर आ रहा है इंक्रीजिंग ऑर्डर में, तो यहाँ देखिए सबसे बड़ा कौन सा है, तो डब्लू है, तो लास्ट में डब्लू आएगा। फिर से ऑप्शन देखें, एक ही ऑप्शन है जिसमें डब्लू है, तो आपको पूरा चेक करने की जरूरत नहीं है, आप ऐसे भी कर सकते हैं। फिर भी आपको चेक करना है तो आपके पास टाइम है तो आप करें। तो ये आपके पास ई ई एफ आ गया, ठीक है, उसके बाद एच आएगा, फिर आपके पास आई है, फिर ओ है, फिर एस है, फिर यू डब्ल्यू। तो आप देख सकते हैं ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है, इंक्रीजिंग ऑर्डर में। क्वेश्चन करते हैं। तो यहाँ पे लिखा गया किसी निश्चित कूट भाषा में प्राउड को लिखा गया W I Z P X और उसी कूट भाषा में आपको ये लिखना है। तो यहाँ पे आप लिखेंगे proud, P R O U D, proud को लिखा गया आपका W Y J P K. तो यहाँ पे अगर आप इनकी पोजीशन लिखते हैं, मैं आपको समझाने के लिए लिख रहा हूँ, लेकिन आपको याद होंगे तो आप सीधे करेंगे। तो यहाँ पे एक बार पोजीशन लिख के आपको बता देता हूँ, सोलह, अट्ठारह, पंद्रह, इक्कीस, चार, ठीक है। और उसके बाद आप देखें कि यहाँ पे इसे तेईस लिखा है और यहाँ पे आपका पच्चीस है और ये आपका हो जाएगा दस, और यहाँ पे आप देखेंगे पी आपका सोलह और नेक्स्ट आपका के आपका इलेवन। तो यहाँ पे आप देखें कि यहाँ पे क्या किया गया, प्लस सेवन किया है और यहाँ आपका प्लस सेवन किया है। नेक्स्ट में आप देखेंगे यहाँ पे माइनस फाइव है और यहाँ भी आपका माइनस फाइव है और ये प्लस सेवन है। अब लॉजिक देखिए कि लॉजिक क्या है। तो लॉजिक यहाँ पे आप देखेंगे कि ये ओ और यू है। ओ और यू क्या होते हैं ये आपको वॉवल पता है, ठीक है। तो यहाँ पे लॉजिक जो है, यहाँ पे आपका वॉवल में जो किया गया है वो आपका माइनस फाइव किया गया है और जो कंसोनेंट है उसमें आपका क्या किया गया है, प्लस सेवन किया गया। तो ये यहाँ पे लॉजिक है, ये आपको ज़रूर देखना है। जब आप यहाँ पे अगर माइनस फाइव करके देखा, अगर आपको ये ध्यान में नहीं आ रहा है कि यहाँ पे हो क्या रहा है, तो एक बार आप ध्यान में ज़रूर देखें कि उसमें कोई वॉवल तो नहीं है, उससे रिलेटेड भी चेंज होता है। तो ये आपको इंपॉर्टेंट बात है, ये आपको ध्यान में रखनी है जब आप कहीं पर फंस जाते हैं किसी क्वेश्चन में, तो वहाँ पर वॉवल का कुछ रोल तो नहीं है। तो यहाँ पर आप देखेंगे ये हो गया, तो अब सीधे आपको लॉजिक पता चल गया। आप गिल्टी का आप लिख लीजिए G U I L T Y. तो जी का आपका सेवन होता है, सेवन में प्लस सेवन करेंगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, फोर्टीन आ जाएगा, एन आ जाएगा। और यू आपको पता है वॉवल है, वॉवल में माइनस फाइव करना है, इक्कीस में से माइनस फाइव करेंगे तो पी आएगा, तो एन पी आ जाएगा। अब आपको ऑप्शन भी जरूर देखना है, ऑप्शन देखेंगे तो आपको आगे करने की ज़रूरत नहीं होगी, टाइम बचे। आपने देखा पहला एन है, दूसरा पी है, तो एक ही ऑप्शन है जो एन पी से है, आप इस पर टिक कर सकते हैं। फिर भी आपको करना है तो आप कर लीजिए। ये आपका वॉवल है, इसमें आपका माइनस फाइव होगा, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा आपका, डी आ जाएगा, नौ में से पाँच चार आ जाएगा। फिर यहाँ पे प्लस सेवन, तो बारह सात कितना होगा, उन्नीस हो जाएगा। फिर टी आपका प्लस सेवन होगा, ठीक है, कंसोनेंट में प्लस सेवन हो रहा है आपको पता है, तो यहाँ पे बीस में आप करेंगे सत्ताईस, छब्बीस हो जाएगा, ए आ जाएगा। और नेक्स्ट में वाई में आप प्लस सेवन करेंगे तो आपका सिक्स आएगा, एफ आ जाएगा। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, एन बी डी एस, ठीक है, यहाँ पे एस है उन्नीस की वैल्यू, उन्नीसवीं पोजीशन पे, तो N P D S A F. तो आपको समझ में आ गया किस तरीके से ये क्वेश्चन पूछा गया है और यहाँ पे लॉजिक क्या है, ये आपको ज़रूर में ध्यान देखना है कि वॉवल वाला, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैंडिडेट को आपको लिखा गया है कूटबद्ध में और एक्शन को ये लिखा गया है उसी भाषा में डिक्टेशन को क्या किस रूप में लिखेंगे, ठीक है, ये आपको बताना है। तो यहाँ पे आप देखें यहाँ पे क्या लॉजिक होता है, कैंडिडेट को कैसे लिखा गया, ठीक है, इसे करें आप, सोचें कि यहाँ पे क्या हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कैंडिडेट को लिखा गया है एट फोर टू सिक्स सेवन, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में आपको क्या इंपॉर्टेंट देखना है, आप अगर देखते हैं कि यहाँ पे जो अल्फ़ाबेट है ये अल्फ़ाबेट एक्शन में भी है और यहाँ पे किसी अल्फ़ाबेट की यहाँ पे अगर दोबारा आया हुआ है और उसकी पोजीशन आपको यहाँ पे दी है, यहाँ पे देखें सी की पोजीशन जो है आपको एट दी गई है और यहाँ भी देखें सी की पोजीशन एट है। एक दूसरा देखें ए, ए की पोजीशन यहाँ पे फोर है और इसमें ए की पोजीशन फोर है। तो इसका मतलब क्या हो गया, जो यहाँ पे दिया गया उसी में उसको कोड कर दिया गया, जो पोजीशन यहाँ लिखी गई है वही लिखी है। तो सिंपल क्वेश्चन होता है, लेकिन आपको ध्यान रखना हर क्वेश्चन में ऐसा नहीं होता है। आपको ये ध्यान में देखना है कि जो आपके यहाँ पे अल्फ़ाबेट लिखे हैं इनकी जो पोजीशन यहाँ पे दी गई, कोड किया गया, वही कोड सेम यहाँ भी है। तो बस अगर आपको ये पता चल गया तो आप देखें डी का कोड क्या लिखा है, डी का आपको यहाँ पे नजर आएगा फोर्थ पोजीशन में आप टू है और आई का टू से स्टार्ट है, तो आपने देखा कि आपके दो ऑप्शन एलिमिनेट हो गए। उसके बाद आई देखेंगे, आई की पोजीशन क्या है, आई देखेंगे, आई का कोड किया गया नाइन, तो टू के बाद नाइन आएगा। और सी देखेंगे, सी की पोजीशन क्या है, तो यहाँ पे सी की पोजीशन आपकी वन है, ठीक है, सी को कोड किया गया है वन, ठीक है, पोजीशन नहीं, सी को यहाँ पे कोड किया गया है सॉरी एट में टू नाइन एट हो जाएगा, ठीक है, टू नाइन एट हो गया। उसके बाद आप नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट क्या है, उसके बाद टी की पोजीशन वन है, सॉरी कोड। उसके बाद नेक्स्ट देखेंगे ए, ए को लिखा गया है यहाँ पे, ठीक है, ए को फोर लिखा गया, आप देख सकते हैं ए को फोर लिखा है, यहाँ भी देख सकते हैं ए को फोर और यहाँ भी ए को फोर है। और नेक्स्ट आप देखेंगे टी को, टी को फिर से आप देख सकते हैं यहाँ पे वन लिखा हुआ है, ठीक है, टी को यहाँ पे वन लिखा हुआ है, ठीक है। इतना देखने में अगर आपने टू नाइन एट वन देख लिया तो आपका आंसर हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन। आप सीधे देखेंगे फोर्थ ऑप्शन होगा और इस ऑप्शन में यहाँ पे टू है, तो आपको पूरा फिर भी देखना है तो पूरा कर सकते हैं। आई को फिर से देखेंगे, आई को यहाँ पे नाइन लिखा गया है और नेक्स्ट ओ को यहाँ पे थ्री लिखा गया और एन को सिक्स लिखा गया। तो समझ में आ गया होगा, ये सिंपल होता है क्वेश्चन। जो कोड यहाँ पे बस आपको ध्यान देखना है कि यहाँ आपको जो कोड लिखा गया है इस दूसरे वाले में भी सेम कोड होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी निश्चित कूट भाषा में फॉरवर्ड को लिखा गया है, उसी कूट भाषा में न्यूमरल को किस प्रकार लिखा जाएगा। तो यहाँ पे आपको बताना है, सोचे यहाँ पे क्या हो सकता है, ठीक है। फॉरवर्ड को लिखा गया है C X C S J X Q P. पहले खुद पॉज कर ले वीडियो को, फिर देखें आंसर, फिर देखें आपका क्या है यहाँ पे। तो फॉरवर्ड को मैं यहाँ पे आपको बताता हूँ, फॉरवर्ड आपका ये है, forward F O R W A R D. Forward को लिखा गया है C S Z X Q P E. तो यहाँ पे आप देखेंगे कि अगर ऐसे देखते हैं, मैं आपको समझाने के लिए इस तरीके से लिखा है, डी, डी से सी गया माइनस वन हुआ, आर से एस गया, ठीक है, अट्ठारह होता है प्लस वन हो गया, ठीक है। उसके बाद ए से आप देखेंगे यहाँ पे जेड गया माइनस वन हुआ, और फिर उसके बाद यहाँ प्लस वन हुआ, फिर उसके बाद आर से आपका क्यू गया तो माइनस वन हुआ, और ओ से आपका पी गया तो यहाँ पे प्लस वन हुआ, और एफ से आपका ई गया तो यहाँ पे क्या हो गया माइनस वन हो गया। तो प्लस पहले माइनस वन हो रहा है, फिर plus one minus one plus one हो रहा है, ठीक है, सिंपल हो गया। अब आपने देखा ऑप्शन में आपको पूछा क्या गया, आपको न्यूमरल पूछा गया है, ठीक है, एन यू M E R L, ठीक है। वहाँ पे आपको ये डिजाइन नहीं करनी है, ठीक है, अभी समझाने के लिए मैं बता रहा हूँ। तो आप देखेंगे कि यहाँ से डी से माइनस वन हो रहा है तो एल से माइनस वन करेंगे तो आपके पास क्या आएगा, पहला एल से माइनस वन करेंगे तो के आ जाएगा और पहला जो आपके के आ गया। उसके बाद प्लस होना है तो ए में प्लस करेंगे के बी आ जाएगा। तो आप ऑप्शन देखेंगे आपको के बी से एक ही ऑप्शन नजर आएगा, फर्स्ट ऑप्शन, तो आप इसे क्लिक कर देंगे। सीधे आपने जो लॉजिक ढूंढना था यहाँ लॉजिक ढूंढ लिया, आंसर आपको ऑप्शन देख के ज़रूर इस तरीके से करना चाहिए और आपका आंसर भी सही आएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट में आप देखेंगे आर में आपको फिर उसके बाद क्या करना है, माइनस वन करना है, फिर क्यू आ जाएगा, उसके बाद आपका एफ आएगा और उसके बाद आप देखेंगे एल वी एम, ठीक है। इस तरीके से आप इसे कर सकते हैं और लॉजिक मैंने आपको बता दिया, ठीक है। एक तरीका यहाँ पे और है, ठीक है, जैसे मैंने ये बताया कि आपको लग रहा होगा कि ये थोड़ा समझाने के लिए मैंने आपको ऐसे बताया, ठीक है। जैसे आप नॉर्मली इसे करते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पे लोग इसे ऐसे भी करते हैं, जैसे फॉरवर्ड है, फॉरवर्ड है, उसने नीचे लिख दिया F O R W R D forward और इसे यहाँ पे लिख दिया C S Z X Q P. तो आप देखेंगे कि एफ को यहाँ लिखा गया माइनस वन इस तरीके के क्रॉस पैटर्न, और डी को यहाँ लिखा गया है माइनस वन इस तरीके से, ठीक है। फिर ओ को यहाँ लिखा गया है plus one, O P A को यहाँ पे, आर को एस लिखा गया है यहाँ पे प्लस वन। तो यहाँ पे मैंने इसलिए ऐसे नहीं बताया क्योंकि यहाँ पे घिचपिच हो जाता है समझाने में, आसानी रहती है वैसे बताने में, इसलिए मैंने वैसे बताया। आप समझ गए होंगे लॉजिक क्या है, इसी लॉजिक से आपको इसे करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें यहाँ पे क्या है, बैग को लिखा गया है वाई ई एक्स पी और आपको बताना है मिक्सचर को, मिक्सचर को भी लिखा गया है तो आपको बताना है फ्रॉक्स को क्या लिखा जाएगा। तो यहाँ पे आप देखें कैसे करेंगे, यहाँ पे इसका लॉजिक क्या है, ठीक है। तो आप देखेंगे B A C K, B A C K लिखा है वाई ई एक्स पी। तो यहाँ पे आपको अपोजिट नज़र आ रहा होगा, देखते ही अपोजिट याद होंगे तभी नज़र आएगा। आप देखें बी का जो है वो अपोजिट वाई है और के का अपोजिट पी है, ठीक है, के का अपोजिट पी है और के का अपोजिट, लेकिन ए का अपोजिट ई नहीं है, सी का अपोजिट एक्स है, ठीक है, सी का अपोजिट आपका एक्स है, ए का अपोजिट ई नहीं है। तो यहाँ पे क्या किया गया है, यहाँ पे अभी मैं आपको बताऊंगा, सोचे यहाँ पे क्या किया गया। मिक्सचर को मैं आपको बताता हूँ, मिक्सचर को क्या लिखा गया, M I X T U R E, mixture को लिखा गया है N O C G A I I. तो यहाँ पे आप देखेंगे एम का अपोजिट एन है, ठीक है, आई का अपोजिट ओ नहीं है, एक्स का अपोजिट सी है, टी का जी है, गिफ्ट एक, और यू का अपोजिट ए नहीं है, आर का आई है, ई का आई नहीं है। तो अब आप देखें कि यहाँ पर आपको समझ में नहीं आ रहा है कि सारे तो ये अपोजिट लिखे हैं, लेकिन ये ए हो गया, आई हो गया, यू हो गया, ये अपोजिट नहीं लिखे हैं। मैंने आपको बताया है कि ये अपोजिट नहीं लिखे हैं तो आपको क्या देखना है, वॉवल ज़रूर ध्यान में रखना है, उसका खेल है, ठीक है। तो आप सारी जगह देखेंगे ए ई आई यू यू, ठीक है, वॉवल्स होते क्या हैं, ए ई आई ओ यू. तो आप देखें कि पहले पहले ए है, ए की जगह ई लिख दिया है, ठीक है, यानी कि ए के बाद इसके नेक्स्ट वाला लिखा गया है। और यहाँ पे देखेंगे आई, आई के बाद इसके नेक्स्ट क्या है, ओ लिख दिया गया है, ठीक है, समझ में आ रहा है ओ कैसे लिखा है, आई के बाद नेक्स्ट क्या आता है, ओ। और यहाँ पे यू के बाद देखेंगे, यू के बाद नेक्स्ट क्या आएगा, यू यहाँ पे ख़त्म हो गया, फिर शुरू से आएगा ए आएगा। और यहाँ पे लास्ट में देखें ई के बाद आई, ई के बाद नेक्स्ट आई है तो आई लिखा गया। तो ए ई आई यू ऐसे करके लिखा है। देखिए अच्छे क्वेश्चन है, टाइम लगेगा, लेकिन अगर आपने प्रैक्टिस की होगी, आपको पता होगा तो तब आप आसानी से कर लेंगे। लॉजिक समझ में आ गया आपको, ठीक है। जो भी कंसोनेंट है, ठीक है, मैं एक बार फिर से बताता हूँ, कंसोनेंट है उनका तो आपका अपोजिट लिखा गया, जो वॉवल्स हैं ए ई आई ओ यू, अगर ए पूछा है तो उसके नेक्स्ट जो वॉवल आता है वो लिखा गया, ठीक है, कोड किया गया है। तो ऐसे ही आपको फ्रॉक्स का करना है, ठीक है। ये यहाँ पे आप ये भी कर सकते हैं, अगर आपने पहले में लॉजिक ढूंढ लिया तो दूसरे में आपको करने की ज़रूरत नहीं है। वैसे मतलब मोस्टली क्वेश्चन में ऐसे करने की ज़रूरत नहीं हो सक होती है, लेकिन किसी किसी क्वेश्चन में हो जाता है कि दोनों में अलग अलग हो, लेकिन आप सीधे यहाँ से आंसर भी कर सकते हैं अगर आपके पास लॉजिक आपको मिल गया है। तो यहाँ पे आप फ्रॉक्स को देखेंगे, एफ आर ओ जी एस, तो मैंने बताया एफ का अपोजिट लिखा गया, तो एफ का अपोजिट क्या होता है आपके पास, फेयर अनफेयर करके यू हो गया। आर का अपोजिट आई होता है इंडियन रेलवे, ओ का अपोजिट लव, लव करके आप याद कर सकते हैं, ठीक है, एल ओ वी, एल का ओ का अपोजिट एल होता है। लेकिन यहाँ पे हमें क्या लिखना है, जो आपके वोवल्स हैं उसका अपोजिट लिखना नहीं है, ठीक है, ये बात ध्यान में रखनी है। तो ओ के बाद आपके पास जो नेक्स्ट वोवल आता है वो यू है, तो ओ के बाद आप यू लिख लेंगे। और जी का अपोजिट आपका क्या होता है, टेक गिफ्ट टेक करके याद कर सकते हैं, टी हो गया, और एस का अपोजिट एच, तो आपका आंसर हो जाएगा यू आई यू टी एच. कौन सा ऑप्शन है, U I U T H, third option है, तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन हो जाएगा। तो लॉजिक आपको समझ में आ गया होगा, अच्छे लॉजिक पूछ रहे हैं। तो बस जो मैंने आपको बताया है कि अगर आपका समझ में नहीं आता है तो आपको वॉवल्स ज़रूर देखने हैं, उसके साथ भी कुछ भी कोट किया जा सकता है, ठीक है, कोट किया हुआ और किस तरीके से किया है आपने देख लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे एक कूट भाषा में आर ए एफ टी को 180 और डी ओ एन को 99 लिखा गया, उसी में सॉवर को क्या लिखा, किस प्रकार से लिखा जाएगा, ठीक है। तो ये आपको देखना है, यहाँ पे आपको इनके जो वैल्यू होती हैं उनको ऐड करके देखना है, ठीक है, इस तरीके से इसमें देख सकते हैं, या उनके उनकी वैल्यू को ऐड करके या उनके अपोजिट जो होता है, ठीक है, अल्फ़ाबेट, उनके वैल्यू को ऐड करके, पोजीशन को ऐड करके हो सकता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे सबसे पहले डी ओ एन को, मैं हमेशा ऐसा करता हूँ, जैसे यहाँ पे आर ए एफ टी को 180 लिखा है, डॉन को 99, मैं छोटा वाले को करता हूँ, ठीक है, इससे जल्दी हो जाता है, ठीक है। डॉन को 99 लिखा है तो डॉन की पोजीशन आपने देखनी है, डॉन की पोजीशन आपकी कितनी होती है, ठीक है, डी ओ एन, तो यहाँ पे आप देखेंगे डी आपके पास 4 हो गया और ओ आपके पास कितना है, 15 है, और एन जो है आपके पास 14 है। तो यहाँ पे आप देखेंगे ये आपका कितना हो जाएगा, 15 पंद्रह, तीस, उनतीस और चार, थर्टी थ्री। ये आपके पास थर्टी थ्री आ गया, लेकिन यहाँ पे नाइन्टी नाइन लिखा गया, तो ये थर्टी थ्री आया। उसके बाद आप देखें कितने अल्फ़ाबेट है, तीन अल्फ़ाबेट है, तो इसे तीन से मल्टीप्लाई कर दिया। कॉमन है ये, बहुत हर एग्जाम में पूछा जाता है, तो इस तरीके से तो ये आपका 99 आ जाएगा। तो आपको पता चल गया कि यहाँ पे 99 है। तो अब आप इसे भी चेक कर सकते हैं, लेकिन एग्जाम में जब आपने ये देख लिया कि 99 है तो आप सीधे इसको सॉल्व करें, ठीक है। वहाँ पे इसे भी चेक करेंगे तो टाइम आपका वेस्ट होगा। बाकी आपकी इच्छा, अगर आपके पास टाइम है तो आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे, अगर आप इसका सम करते हैं यहाँ पे एस एच ओ, तो यहाँ पे देखेंगे इसका उन्नीस प्लस आठ, पोजीशन लिख रहा हूँ, पंद्रह प्लस तेईस प्लस पाँच प्लस अट्ठारह, तो इसका सम करेंगे तो ये आपके पास 88 आ जाएगा। और 88 को आप छः से मल्टीप्लाई करेंगे कि टोटल वन टू थ्री सिक्स हैं, ठीक है। सिक्स से मल्टीप्लाई करना है सेम कोड में, तो सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो आठ आ जाएगा, चार अड़चालीस बावन, पाँच सौ अट्ठाईस आ जाएगा, जो कि आपका सेकेंड ऑप्शन है, ठीक है। समझ में आ गया कैसे आपको करना है, ठीक है। आपको ये भी करना है तो आप कर सकते हैं, ठीक है। सेम लॉजिक होगा, यहाँ पे आर की वैल्यू अट्ठारह होगी, एक होगी, एफ की आपकी कितनी हो जाएगी छः और बीस। तो यहाँ पे आप देखेंगे ये कितना हो जाएगा, बीस तीस अड़तीस, अड़तीस और छः आपके पास चौवालीस हो जाएगा, चौवालीस एक पैंतालीस, तो टोटल सम आपके पास पैंतालीस आएगा। और मल्टीप्लाई करना है हमें वन टू थ्री फोर से, तो फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, वन एट्टी आ जाएगा। तो आपने देखा जो यहाँ पे कोड किया गया है आपका लॉजिक है वो मैंने यहाँ पे लिख दिया है। तो आप इस तरीके से करें इन्हें। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, वीडियो को पूरा देखें आप, वीडियो में और सारे नए नए क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आपको फ़ायदा मिलेगा। और कैसे आपको कल एग्ज़ाम में जिस जिसका भी एग्ज़ाम है तेईस चौबीस को इन क्वेश्चनों को करना है, आप ये देख लें, कुछ लॉजिक अपने नोट कर लें, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक कूट भाषा में यदि एल ओ सी को लिखा गया है, एल ओ सी के को बारह बारह तीन इलेवन, तो की को लिखा गया है तो डियर को बताना है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कैसे, यहाँ पे क्या लॉजिक है, एल ओ सी के लॉक को लिखा गया है बारह बारह तीन और यहाँ पे इलेवन, ठीक है। तो यहाँ पे एल को बारह लिखा गया, तो आप यहाँ पे लॉजिक है, एल की पोजीशन बारह है, ओ की पोजीशन बारह नहीं है, ठीक है, सी की पोजीशन तीन है और के की पोजीशन इलेवन है। तो आप देखें एल सी के की पोजीशन तो लिखी गई है, लेकिन ओ की पोजीशन नहीं लिखी गई है। तो यहाँ पे ओ का अपोजिट क्या होता है, ओ का अपोजिट होता है एल, तो यहाँ पे ये अपोजिट की पोजीशन लिखी गई है। समझ में आ गया होगा आपको, यहाँ पर ये अपोजिट की पोजीशन लिखी है। नेक्स्ट आप देखेंगे की ई वाई, की ई वाई में आप देखेंगे के की पोजीशन इलेवन और ई का अपोजिट क्या होता है, ठीक है, वॉवल्स का अपोजिट की पोजीशन लिखी गई है, ठीक है। वो मैं आपको फिर से बता रहा हूँ, हर क्वेश्चन में इसी टाइप के लॉजिक है, इसलिए आपको वहाँ पे टिपिकल लग रहा होगा। तो ई की पोजीशन, ई का अपोजिट होता है बाईस, वी होता है, तो वी की पोजीशन बाईस होती है और वाई की पोजीशन क्या होती है पच्चीस। तो समझ में आ गया किस तरीके से लिखा गया। तो आपको डियर को लिखना है डी ई ए आर, तो डी की पोजीशन होती है फोर, फोर लिख देंगे। ई का अपोजिट क्या होता है, वॉवल है, ठीक है, इसका अपोजिट क्या होता है, वी होता है, वी की पोजीशन बाईस, और ए का अपोजिट होता है आपका जेड होता है, ठीक है, तो जेड की पोजीशन होती है छब्बीस और आर की पोजीशन अट्ठारह। तो आप देखें चार बाईस छब्बीस अट्ठारह कोई ऑप्शन है आपको नज़र आएगा, चार बाईस फर्स्ट ऑप्शन, तो आपका आंसर ये हो गया। समझ में आ गया होगा लॉजिक। मैं आपको फिर से बता देता हूँ कि यहाँ पे जो भी वॉवल्स हैं, ठीक है, उनका अपोजिट की पोजीशन लिखी गई है, ठीक है, उनका अपोजिट की पोजीशन, अपोजिट की पोजीशन लिखी गई है, समझ में आ गया। और जो कंसोनेंट है उनकी सिर्फ पोजीशन लिखी गई है, समझ में आ रहा होगा लॉजिक किस तरीके से है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, ठीक है, बहुत सारे क्वेश्चन है, कम से कम 42 क्वेश्चन है, तो वीडियो लंबी होगी लेकिन मैं आपके लिए बना रहा हूँ, ठीक है। आपने बोला कि आपको एक क्वेश्चन चाहिए थे तो मैंने रात भर पीडीएफ बनाई और इन क्वेश्चनों को की वो सॉल्व किया, फिर आपको मैं बता रहा हूँ, तो आपका काम बनता है शेयर ज़रूर करें, ठीक है, तो लोगों तक पहुँचाएँ और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ पे मॉडरेट को लिखा गया, तो यहाँ पे सोचें यहाँ पे क्या होगा, पहले आप खुद से सोचें, ठीक है, अगर आप खुद से सोच सकते हैं तो पहले आप खुद से करें। तो यहाँ पे देखें मॉडरेट को लिखा गया है, ठीक है, मॉडरेट को मैं लिखता हूँ एम ओ डी ई आर। तो मैं जो बता रहा हूँ इस टाइप के क्वेश्चन में जब दो को कोड किया जाता है, मैं तो और पहले इसे सॉल्व करता हूँ फिर उसके बाद इसे करता हूँ, तो आप भी इस तरीके से कर सकते हैं। O Q E F T B V F. ऐसा इसलिए होता है कि ऐसा इसलिए करना चाहिए क्योंकि यहाँ पे आपको इजी पड़ेगा इसका लॉजिक ढूंढना। तो L I F E, L I F E को लिखा गया एन जे जी एफ। तो यहाँ पे देखें लॉजिक यहाँ पे क्या है, तो एल से एन गए तो प्लस टू किया है, और आई से जे गए तो प्लस वन किया गया, एफ से जी गए प्लस वन है, और ई से एफ गए यहाँ भी प्लस वन है। तो यहाँ पे ये लॉजिक है। यहाँ देखेंगे एम से ओ गए तो तेरह दो पंद्रह होता है, प्लस टू है, ओ से क्यू गए यहाँ पे प्लस टू किया गया है, ठीक है, और डी से ई गए प्लस वन, और ई से एफ गए प्लस वन, आर से टी गए प्लस टू, और ए से बी गए प्लस वन, टी से वी गए प्लस टू और ई से एफ गए प्लस वन। तो अब यहाँ पे देखें लॉजिक क्या है, तो आपको नज़र आ रहा होगा कि यहाँ पर एल से एन प्लस टू किया, बाकी में प्लस वन किया, और यहाँ देखें कहीं पर प्लस टू हो रहा है, कहीं पर प्लस वन हो रहा है, तो लॉजिक क्या है। तो अगर आप देखेंगे जो भी डबल डिजिट की संख्या है, जैसे दस, इलेवन, ट्वेल्व, ठीक है, थर्टीन, फोर्टीन, उसमें प्लस टू किया गया। जैसे आप देखें इनकी पोजीशन लिखूं तो ये पोजीशन है, इसकी पोजीशन थर्टीन होती है, तो ये डबल डिजिट है तो इसमें डबल ऐड किया गया है। ओ की पोजीशन आपकी फिफ्टीन होती है, डबल डिजिट है, डबल ऐड किया गया है। डी की पोजीशन फोर है तो इसमें प्लस वन ऐड किया गया है। ई की पोजीशन फाइव, इसमें भी प्लस वन ऐड, ठीक है, सिंगल डिजिट है तो सिंगल ऐड किया गया, सिंगल वन। तो यहाँ पे अट्ठारह, एक, ठीक है, ये बीस और ये आपका पाँच। तो आपको लॉजिक समझ में आ गया होगा, जो आपकी डबल डिजिट में जिसकी पोजीशन है उसमें डबल यानी कि टू ऐड किया गया और जो सिंगल है उसमें प्लस वन ऐड किया गया, ठीक है। ये यहाँ पे लॉजिक है। तो हमें सी एल ई ए आर इसे भी कर लेना है। तो सी आपका सिंगल डिजिट होता है तो इसमें प्लस वन ऐड करेंगे, ठीक है, प्लस वन करेंगे तो फोर आ जाएगा और फोर पोजीशन में आपका डी होता है। नेक्स्ट है एल आपका डबल डिजिट होता है बारह, तो इसमें प्लस टू ऐड करेंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, बारह दो चौदह एन आ जाएगा। ई आपका सिंगल डिजिट होता है तो वन, तो एफ आ जाएगा। यहाँ पे प्लस वन करेंगे बी आ जाएगा और आर आपका डबल डिजिट तो यहाँ पे बीस टी आ जाएगा। तो ये ऑप्शन है क्या, देखें D N F B T, तो ऑप्शन भी है और ये लॉजिक भी सही हो गया, तो सेकेंड ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा, second D N F B T. तो आपको समझ में आ गया होगा लॉजिक क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है एक्सट्रीम को लिखा गया है, उसी भाषा में इनिशियल को क्या लिखा जाएगा, तो आपको बताना है, इसे आप करें क्या हो सकता है। तो यहाँ पे मुझे सिंपल सा दिख रहा है, यहाँ पे देखें ई का अपोजिट we है और एक्स का अपोजिट सी है, टी का अपोजिट जी है, आर का अपोजिट we है और ई का एन है, ई का वी है। तो सेम आई का अपोजिट क्या हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है, अपोजिट लिखा गया है यहाँ पे सिंपल हर अल्फ़ाबेट का अपोजिट, तो आई का आर हो जाएगा, ठीक है, एन का आपका एम, आई का आर, टी का आपका जी और आई का आपका आर, ए का आपका जेड, एल का आपका ओ। तो ये हो जाएगा। आप इसको शुरू या लास्ट में भी देख सकते थे, अपोजिट सिर्फ पूरा आपको करने की ज़रूरत नहीं थी। आप देखेंगे R M R G R Z O इसका आंसर हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे विक्ट्री को लिखा गया two nine four seven two four three five में, H A S T Y को लिखा गया है, तो आपको बताना सब लाइन को। तो इसे कैसे करना है आपको, V I C T O R Y, तो यहाँ पे ओ आर वाई लिख दिया। उसके बाद इसका कोड लिख लेते हैं two nine four seven two four three five. तो यहाँ पे देखें आपका किस तरीके से, तो वी का अपोजिट होता है ई, ई की वैल्यू होती है फाइव, तो यहाँ पे फाइव तो नहीं है लेकिन क्रॉस में फाइव लिखा गया है, तो इसका मतलब ये क्रॉस में हो सकता है। वाई का अपोजिट होता है, वाई का अपोजिट बी होता है और बी की पोजीशन जो होती है टू होती है। देखिए क्रॉस में लिखा गया अपोजिट, उसके बाद आई, ठीक है, उसके बाद आई देखें, आई का अपोजिट होता है नाइन, लेकिन यहाँ पे थ्री लिखा गया है, ठीक है, क्रॉस में। तो यहाँ पे एक लॉजिक जो है आपको बताना है, जैसे आपने मैंने आपको बताया है कि आपको समझ में आया अपोजिट नहीं है आई का, तो आई क्या है, वॉवल है, तो वॉवल है तो उससे रिलेटेड हो सकता है। तो वॉवल में आप देखें ए ई आई ओ यू पाँच होते हैं और इनकी पोजीशन क्या होती है वन टू थ्री फोर फाइव। तो आप देखें कि आई कौन सी पोजीशन में, थ्री पोजीशन में यहाँ पे, तो इसकी पोजीशन लिखी गई है, वॉवल की पोजीशन लिखी गई है थ्री, ठीक है, समझ में आ रहा होगा किस तरीके से मैं बता रहा हूँ। उसके बाद आप देखें आर का अपोजिट होता है, ठीक है, आर का अपोजिट नाइन होता है यानी कि आई होता है, तो ये अपोजिट लिखा गया है, और सी का अपोजिट एक्स ट्वेंटी फोर लिखा गया, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ओ का अपोजिट आप देखें ठीक है। ओ की, ओ का, ओ आपका क्या है, वॉवल है, वॉवल की पोजीशन लिखी है चार, तो यहाँ पे आपका चार लिख दिया गया, ठीक है। उसके बाद I T का अपोजिट जी होता है, उसकी पोजीशन सेवन, तो समझ में आ गया होगा। अब जैसे ही आपने ये कर दिया उसके बाद आपको एच ए एस टी वाई को आपको कोड करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि लॉजिक आपको समझ में आ गया। आप सीधे ऑप्शन में क्वेश्चन जो पूछा है उसका कोड करें, लेकिन फिर भी आप यहाँ पे देख लें एच ए एस टी वाई, ठीक है, एच ए एस टी वाई को आप देखें, एच का अपोजिट एस होता है तो यहाँ पे उन्नीस लिखा गया है, वाई का अपोजिट आपका बी होता है तो यहाँ पे टू लिखा गया है, ठीक है। फिर ए की पोजीशन यहाँ पे लिखी गई है, ठीक है, क्रॉस में, ठीक है, क्रॉस में ए की पोजीशन यहाँ पे वन लिखी गई है, और टी का अपोजिट आपका कितना होता है सेवन, यानी कि जी होता है, यहाँ पे लिखा गया है, और एस का अपोजिट कितना होता है एच, एच की आठ। तो आप देख सकते हैं कोड यहाँ भी सेम है, लॉजिक आपको समझ में आ गया तो आप सीधे सबलाइम का कर लीजिए, ठीक है। सब तो सबलाइम का क्या हो जाएगा, S U B L I M E, ठीक है। तो अब इसमें भी आपको क्या करना है, इसमें भी आपको ऑप्शन में ध्यान देना है, आपको पूरा करने की जरूरत नहीं है। आपको पता है कि शुरू शुरुआत किससे हो रही है, ई के पोजीशन से हो रही है, ठीक है। यहाँ पे ई है तो आप देखें ई यहाँ पे आएगा क्रॉस में, जैसे हमने ऊपर किया तो ई की पोजीशन कितनी है, दो है, तो शुरुआत दो से हो रही है तो पहला दो आ जाएगा। उसके बाद एस का अपोजिट एच होता है तो लास्ट में आपका आठ आ जाएगा, तो शुरू दो लास्ट आठ, तो पहला ऑप्शन कैंसिल और आपका थर्ड ऑप्शन कैंसिल। उसके बाद आप नेक्स्ट लीजिए, एम का अपोजिट वन फोर होता है तो टू वन फोर लिख देंगे, तो ऑप्शन देखेंगे टू वन फोर एक ही ऑप्शन में, तो आपका आंसर ये हो जाएगा, तो फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा। फिर भी आपको चेक करना है तो आप देख सकते हैं यहाँ पे यू का अपोजिट आएगा, यू का, यू की यू वॉवल है उसकी पोजीशन आएगी फाइव आ जाएगा, यहाँ पे फाइव आ गया। उसके बाद आप देखें उसके बाद क्या है, एम का अपोजिट लिख दिया। उसके बाद यहाँ पे आप देखें सब लाइन हो गया, फिर आई है तो आई की पोजीशन क्या है, आई की पोजीशन आपकी कितनी है, तीन है, तो यहाँ पे तीन आ जाएगा। उसके बाद आप देखें उसके बाद आपका है, यहाँ से देखेंगे उसके बाद आपका बी है, तो बी का अपोजिट आपका कितना होता है, वाई होता है, तो पच्चीस आ जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पे पच्चीस आ गया। और आपका एल का अपोजिट यहाँ पे कितना होता है, एल का ओ होता है पंद्रह आ गया, तो आपका आंसर आ जाएगा two one four three one five two double five eight. तो आपको ये पूरा करने की ज़रूरत नहीं थी क्योंकि टाइम लग रहा है, आप देख रहे हैं टाइम लग रहा है, बस आपको शुरू और लास्ट में देखना है, सीधे आंसर पे क्लिक करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है आपका इन्वलप को लिखा गया है, उसी भाषा में आपको इंटीमेट को बताना है कि कैसे लिखा गया है। तो अब यहाँ पे आप देखें इन्वलप को कैसे लिखा गया, ठीक है। इन्वलप को देखेंगे E N V E L O P E, envelope को लिखा गया है I Q Z H P R T H. तो यहाँ पे आप देखें ई से आई गया है, तो यहाँ पे ई से आई आपका पाँच चार प्लस फोर किया है, तो एन से आपका क्यू गया है, तो यहाँ पे चौदह तीन सत्रह प्लस थ्री, फिर यहाँ पे प्लस फोर, यहाँ प्लस थ्री, ठीक है, प्लस फोर प्लस थ्री, ठीक है। तो यहाँ पे लॉजिक सिंपल है, प्लस फोर प्लस थ्री का, तो आप सीधे इंटीमेट को भी कर लीजिए। तो आई को आप पहला प्लस फोर करेंगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, प्लस फोर करेंगे, ठीक है, प्लस फोर करेंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, प्लस फोर करके तो आई में आपका नौ चार तेरह, यानी कि तेरह का मतलब एम से, तो पहला जो होगा एम से होगा। अब आप देखें ऑप्शन का फ़ायदा, आपने देखा पहला एम से है तो ऑप्शन देखेंगे कोई भी ऑप्शन एम से स्टार्ट नहीं हो रहा तो आपका आंसर ये हो जाएगा, क्योंकि लॉजिक आपको क्लियर है। फिर भी आप चेक कर लीजिए लास्ट वाला, आप फिर उसके बाद एन को देखें, एन को आपको माइनस प्लस थ्री करना है तो चौदह तीन सत्रह होता है, एम के बाद क्यू आएगा। नेक्स्ट करेंगे आपके पास फिर प्लस फोर प्लस थ्री, तो ये आपका X L Q D X H आ जाएगा, ठीक है। तो आपने देख लिया, लॉजिक आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा, आप आगे से कर सकते हैं, ठीक है। सिंपल सा है ये भी, plus four plus three plus four plus three, बस यहाँ पे मैंने आपको ये बताया कि आपको ऑप्शन कैसे देखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट में आपको देखना है बूटलेस को लिखा गया, कूटबद्ध किया गया और कैपलिन को। तो यहाँ पे इस तरीके से मैंने आपको बताया है कि आप सबसे पहले ये देख लीजिए कहीं जो आपका बी यहाँ है और यहाँ भी कहीं कोई ऐसा ही जो रिपीट हो रहा है अल्फ़ाबेट, उसको सेम कोड तो नहीं किया गया, सेम किया गया तो आप सीधे इसे करेंगे, यहाँ पे कोई लॉजिक इस तरीके का नहीं होगा। तो यहाँ पे आप देखें ए यहाँ पे जो है ए है, तो ए को यहाँ पे लिखा गया है तीसरे नंबर का थ्री लिखा गया है, ए को, ए को थ्री लिखा गया और यहाँ भी आपको ए को थ्री लिखा गया। नेक्स्ट आप देखेंगे ई, ठीक है, ई को यहाँ पे टू लिखा गया और यहाँ भी ई को टू लिखा गया। तो इसका मतलब जो सीधे सीधे यहाँ पर है, जो यहाँ बी को लिखा गया वही। तो अब यहाँ पे टी को क्या लिखा गया आप देखेंगे, टी, टी को लिखा गया, टी सबसे पहले है यहाँ पे फोर्थ नंबर में, फोर्थ नंबर पे आपका सिक्स है तो आप सिक्स लिख देंगे, सिक्स से स्टार्ट होगा। ए की वैल्यू क्या है, ए को लिखा गया आपका थ्री, तो सिक्स थ्री आ जाएगा। तो एक ही ऑप्शन आपको सिक्स थ्री दिख रहा होगा, ये आपका आंसर हो जाएगा, आप पूरा कर सकते हैं। पी को यहाँ पे लिखा गया आठ, ठीक है, तो पी को आप देखेंगे पी को आठ लिखा गया, उसके बाद आई को वन, ओ को नाइन और सी को आपका सेवन है और फिर थ्री है। तो आप देख रहे हैं इसका आंसर सेकेंड ऑप्शन हो जाएगा जिस तरीके से यहाँ पे दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो यहाँ पे आप देखेंगे फॉस्टर को ये लिखा गया, कार्गो को लिखा गया, आपको मैरिज को बताना है। तो फॉस्टर को क्या लिखा गया, F O S T E R. तो यहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ पे क्या लिखा है, सिक्स है, ट्वेल्व है, नाइनटीन है, उसके बाद आप ट्वेंटी है और ट्वेंटी टू है और एट्टीन है। तो यहाँ पे आप देखें एफ को सिक्स लिखा गया है, तो एफ की जो पोजीशन होती है सिक्स लिखा गया है, लेकिन ओ को ट्वेल्व लिखा गया है। तो ओ को ट्वेल्व किस हिसाब से लिखा गया है, मैंने आपको बताया अपोजिट देखेंगे तो ओ का अपोजिट क्या होता है, एल होता है। मैंने आपको बताया कैसे लफ्ज़ से याद कर सकते हैं, ठीक है, एल ओ, ठीक है, ये अपोजिट होता है। तो यहाँ पे एल की वैल्यू बारह लिखी गई है और एस की पोजीशन उन्नीस लिखी गई है, टी की पोजीशन बीस और फिर से ई का अपोजिट लिखा गया है बाईस, यानी कि ये आपका ई का अपोजिट है और आर की पोजीशन अट्ठारह। तो यहाँ पे लॉजिक क्या बना, तो आप देखेंगे कंसोनेंट की तो पोजीशन लिखी गई है, ठीक है, कंसोनेंट की आपकी पोजीशन लिखी गई है और जो आपके वॉवल हैं उनको क्या, उनका क्या लिखा गया, अपोजिट की वैल्यू लिखी गई है, ठीक है, अपोजिट की वैल्यू लिखी गई है। तो समझ में आ गया होगा इसमें जो लॉजिक है, कंसोनेंट तो सीधे लिखे गए हैं और जो आपका वॉवल है उसके अपोजिट की वैल्यू, ठीक है। तो कार्गो में भी आप देख सकते हैं सी आपका कंसोनेंट है उसकी वैल्यू लिखी गई है तीन, ए आपका वॉवल है उसके अपोजिट की पोजीशन लिखी गई है छब्बीस, ठीक है, समझ में आ गया होगा। अब सीधा आप मैरिज को करें तो यहाँ पे आप मैरिज को करेंगे M A R R I A G, ठीक है। तो इसे आप करेंगे तो एम का अपोजिट क्या होता है, एम का, एम की पोजीशन लिखनी है, ठीक है, कंसोनेंट की पोजीशन लिखनी है, तो एम की पोजीशन तेरह हो जाएगी, जो आपका आंसर, जो क्वेश्चन स्टार्ट होगा वो तेरह से होगा। ए का अपोजिट ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा, ठीक है, फिर आर की पोजीशन अट्ठारह, फिर उसके बाद आर की पोजीशन अट्ठारह और आई का आप यहाँ पे देख सकते हैं, अगर आप सीधे लास्ट में भी चेक कर सकते हैं ऑप्शन, ठीक है, जैसे मैं आपको बता रहा हूँ वहाँ पे एग्जाम में आप ऐसे भी कर सकते हैं। ई है, ई आपका क्या है, वॉवल है, इसका अपोजिट बाईस, तो लास्ट में आपका बाईस आएगा और शुरू में आपका तेरह छब्बीस अठारह अठारह इस तरीके से आएगा। तो ऑप्शन आपके एलिमिनेट हो जाएंगे, आप देखेंगे बाईस आएगा तो ये और ये तो ऑप्शन सीधे एलिमिनेट हो गए, ठीक है, ये आपके बचे। फिर आप इसे सॉल्व कर लीजिए, आई है तो आई आपका कंसोनेंट है, इसका आपको क्या लिखना है, इसका अपोजिट आपका आर होता है, तो यहाँ पे अट्ठारह आ जाएगा, तो तीन अट्ठारह आप देखेंगे, तीन अट्ठारह, उसके बाद ए का अपोजिट ट्वेंटी सिक्स और जी की, जी का, जी की वैल्यू सेवन। तो आपका ऑप्शन देखेंगे कौन सा ऑप्शन है, तो ये आपका थर्ड ऑप्शन मुझे नज़र आ रहा है, जी सॉरी फोर्थ ऑप्शन, तेरह छब्बीस अट्ठारह अट्ठारह छब्बीस सात बाईस, तो फोर्थ ऑप्शन इसका आंसर हो गया, ठीक है। समझ में आ गया होगा किस तरीके से क्वेश्चन है यहाँ पे, किस तरीके से दिया गया, लॉजिक आपको क्लियर होगा। कंसोनेंट की पोजीशन दी गई है और वॉवल के क्या जो है अपोजिट की पोजीशन लिखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट लिखा गया आपको मैजिक को यहाँ पे लिखा गया, तो आपको बताना है लेयर को क्या लिखा जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखें मैजिक, तो एम का, ठीक है, यहाँ पे तो सीधे एम का अपोजिट एन है, ए का अपोजिट जेड है, जी का टी, तो यहाँ पर तो अपोजिट दिया गया है, ठीक है, ठीक है, हर अल्फ़ाबेट के अपोजिट लिखे गए हैं, तो आप सीधे कर लीजिए। एल का अपोजिट यहाँ पे क्या हो जाएगा, एल का यहाँ पे ओ हो जाएगा, ए का आपका जेड, वाई का बी हो गया, ई का वी हो गया और आर का आई हो गया। तो ये देखें ओ जी बी वी आई किसमें है, ओ जी बी वी आई, तो फर्स्ट ऑप्शन इसका आंसर हो गया, ठीक है, अपोजिट अल्फ़ाबेट दिए गए। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। बैंकर को 57 लिखा गया, एस पी एन को 54 लिखा गया, तो प्रैंक को क्या लिखेंगे ये आपको बताना है। तो सबसे पहले मैं जो इसमें करता हूँ, मैंने आपको बताया कि आप इसे करें, ठीक है। तो स्मॉल वाले को करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है, इसे करना आसान होगा। तो इसकी वैल्यू जो होती है पोजीशन की वैल्यू उन्नीस सोलह प्लस एक प्लस चौदह लिख लेते हैं, ठीक है। इस पोजीशन का सम करते हैं तो फिफ्टी फोर, फिफ्टी आता है। अब देखें फिफ्टी आ गया, लेकिन इसको तो फिफ्टी फोर लिखा गया, तो फिफ्टी फोर कैसे लिखा गया, इनकी पोजीशन का सम जितने अल्फ़ाबेट है, चार अल्फ़ाबेट है तो चार यहाँ पे लिख दिया, ठीक है, चार अल्फ़ाबेट है, चार अल्फ़ाबेट लिख दिया, फिफ्टी फोर हो गया, ठीक है। इस तरीके से लॉजिक हो गया। अब आप चाहे पहले वाले को भी चेक कर सकते हैं, नहीं तो आप सीधे आंसर भी लगा सकते हैं, ठीक है। थोड़ा सा आपको करना पड़ेगा टाइम बचाने के लिए, इस तरीके से आपको करना पड़ेगा। फिर भी आप अगर बैंकर को करते हैं तो बैंकर को करके देख लेते हैं। यहाँ पे बी की पोजीशन आपकी होती है two plus one plus fourteen plus eleven plus five plus eighteen, तो इसका आप सम करेंगे तो ये आपके पास आ जाएगा फिफ्टी वन, ठीक है। ये सम करना आना चाहिए तभी जल्दी होगा वहाँ पे, फटाफट जल्दी से। तो फिफ्टी वन आएगा और इसमें जोड़ेंगे कितने, तीन तीन छः, तो छः जोड़ते हैं, सॉरी तीन तीन छः, इसका सम जो आएगा यहाँ पे, ठीक है, छः जोड़ेंगे तो फिफ्टी वन प्लस सिक्स आपका फिफ्टी सेवन हो जाएगा। तो फिफ्टी सेवन यहाँ पे दिया गया है, तो सेम लॉजिक है, तो आप सीधे आप आंसर कर लीजिए। प्रैंको को कैसे लिखा गया, तो प्रैंक को यहाँ पे इसके आपके अल्फ़ाबेट की पोजीशन लिखनी है, तो अल्फ़ाबेट की पोजीशन यहाँ पे हो जाएगी आपकी सोलह प्लस अट्ठारह प्लस एक प्लस चौदह प्लस आपका के इलेवन। तो इसका सम जो आ जाएगा, आप सम करेंगे तो ये आपका सम आ जाएगा सिक्सटी, और इसमें आपको कितना जोड़ना है, जितने अल्फ़ाबेट है, तो पाँच अल्फ़ाबेट है, पाँच अल्फ़ाबेट जोड़ दीजिए तो ये आपके पास कितना आ जाएगा, सिक्सटी फाइव आ जाएगा। ठीक है, तो आपको समझ में आ रहा होगा किस तरीके से हम कर रहे हैं। ठीक है, आवाज़ आपको अभी बीच में कहीं गायब तो नहीं होगी थी, चलो रिकॉर्ड के बाद ही देखेंगे। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है आपका सॉस को लिखा गया ए एस वी ई सी के रूप में लिखा जाता है, उसी भाषा में एम ई एन टी को किस प्रकार लिखा जाएगा। तो यहाँ पे देखें कैस किस तरीके से दिया गया है। ठीक है, तो यहाँ पे एस, तो यहाँ पे आप सबसे पहले देखें जो अल्फ़ाबेट यहाँ दिए वही अल्फ़ाबेट यहाँ है, यानी कि क्रॉस पैटर्न हो सकता है यहाँ पे। तो क्रॉस में आपको देखेंगे ए एस वी ई सी, ठीक है, तो आप देखें क्रॉस पैटर्न है, ए को ऐसे लिखा गया और यू को वी यानी कि प्लस वन प्लस वन किया गया यहाँ पे, और ये आपका क्रॉस में लिखा गया। तो सिंपल है। तो एम ई एन टी को किस प्रकार लिखेंगे, तो यहाँ पे आप देखेंगे ये आपका क्रॉस में ई एम हो जाएगा, इसमें प्लस वन करना है तो ये आपका कितना हो जाएगा बी, और ये आपका टी एन हो जाएगा क्रॉस में। तो आप देखें answer E M B T N कौन सा है, ई एम बी टी एन आपका थर्ड ऑप्शन इसका, सॉरी फर्स्ट ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा ई एम बी टी एन। ठीक है, ई एम बी टी एन ये लिखा है। तो आप देख सकते हैं ये तो आसान सा क्वेश्चन था, क्रॉस पैटर्न फेमस क्वेश्चन होते हैं। क्रॉस नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो यहाँ पे आप देखेंगे कि रैशनल को लिखा गया है यहाँ ऐसे, तो उसी कोड भाषा में स्टेटमेंट को लिखना है। तो यहाँ पे आप देखेंगे रैशनल में जो अल्फ़ाबेट है सेम यही अल्फ़ाबेट है, ठीक है, और बराबर भी आपके अल्फ़ाबेट है, तो यहाँ पे कहीं ना कहीं क्रॉस में ही लिखा गया होगा। ठीक है, आप देखें R A T I O N A L N A L E, तो इसे आपका लिखा गया है N O I E L A T A R. तो अब इसे देखें कैसे लिखा गया है, तो आपका आर ए है, तो आर ए को तो लिख दिया गया है लास्ट में, ठीक है, आर ए को आपका लास्ट में लिख दिया गया है, तो आर ए को यहाँ पे लिखा गया लास्ट में ए आर। ठीक है, इसी तरीके से हम सीधे जब ऐसा हो तो आप सीधे क्वेश्चन भी करने लग जाएं स्टेटमेंट को, ठीक है, एस फिर ऑप्शन देखने के लिए सही रहता है। तो आप देखें आर ए को ए आर लिखा है, यानी कि एस टी को आपको लास्ट में लिखना है, एस टी को आप यहाँ पे क्या लिखेंगे, टी एस लिख देंगे। तो यहाँ पे आपका लास्ट जो होगा टी एस होगा, तो आपका ये ऑप्शन एलिमिनेट हो गया, ये ऑप्शन एलिमिनेट हो गया। उसके बाद आप देखें एन ओ, तो ये एन ओ कहाँ से आया है, तो आप देखिए ये ऑन है, ठीक है, यहाँ पे ऑन है, इसको लिखा गया है एन ओ इस तरीके से, यानी कि आपका छठे नंबर के हैं। तो आप देखें कि दो ये ई एम, तो इसको यहाँ पे शुरुआत में लिखा गया होगा कैसे, एम ई करके लिखा गया हो। तो आपने जैसे ही एम ई देखा तो आपका एक ही ऑप्शन मिलेगा, एम ई और लास्ट में टी एस सेकेंड ऑप्शन, तो आपका आंसर हो जाएगा सेकेंड ऑप्शन, ठीक है। तो इसी तरीके से आपको करना है। आप आगे भी इसे चेक कर सकते हैं, आप देखेंगे उसके बाद क्या किया गया, आप आगे देखेंगे इसके बाद यहाँ पे आई ई है, तो आई ई कहाँ से आ गया, तो आई को यहाँ पे जो चौथा है उसको ऐसे लिखा गया, तो आप सेम इसे कर लीजिए, ये आपका टी ऐसे लिखेंगे तो टी आ जाएगा। उसके बाद ये टी उठ के यहाँ पे तीसरे नंबर पे आ गया है, तो यहाँ पे जो ये होगा आपका तीसरा ए होगा, तो यहाँ आ जाएगा ए टी एस हो जाएगा। उसके बाद इसको आप करेंगे तो ई एन टी, यहाँ पे ई जो एल है, एल आपका एल ई, यहाँ पे ई एल हो गया, तो यहाँ पे आप इसे लिख देंगे एम टी टी के बाद आपका ये लास्ट वाला टी यहाँ पे आ जाएगा, और उसके बाद आपके पास क्या आ जाएगा एम ई टी टी, उसके बाद ई ए है, ठीक है, ये ए आपका यहाँ आ गया, ठीक है, ए के आपका यहाँ पे आ गया, ठीक है, ए टी एस करके। उसके बाद ये ई ई एन को आप यहाँ पे एन ई लिख देंगे, जिस हिसाब से यहाँ पे लिखा गया है, ठीक है, समझ में आ गया, एल ई को ई एल, समझ में आ गया होगा आपको किस तरीके से करना है। बस इसी को पैटर्न को इधर उधर घुमा के लिखा गया है, इसी तरीके से आपको भी करना है। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा सेकंड ऑप्शन। आपको पूरा चेक करने की ज़रूरत नहीं है, जैसे मैंने पहला स्टेप किया आप उसी तरीके से करें, उसी तरीके से हो जाएगा, क्योंकि सारे जो यहाँ पे आपको दिए गए हैं अल्फ़ाबेट, वो अल्फ़ाबेट आपके यहाँ भी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट आप देखें इसे कैसे करेंगे, सोचें यहाँ पे क्या हो सकता है, ठीक है, खुद से करने की कोशिश करें पहले, फिर देखें सॉल्यूशन। तो यहाँ पे जो लिखा गया है, यहाँ पे सी आर सर्कस को लिखा गया है D K U G Z Y, तो जोकर को आपको बताना है जोकर को आप कैसे लिखेंगे। तो यहाँ पे आप देखेंगे सर्कस को C I R C U S, इसे लिखा गया है यहाँ पे D K U G Z Y, Z Y, तो ठीक है, सर्कस को D K U G Z Y लिखा गया। तो यहाँ पे आप देखें किस तरीके से लिखा गया है। सी से आप देखें कि यहाँ पे सी से यहाँ पे प्लस वन है, और आई से के यहाँ पे प्लस टू है, आर से you plus three है, सिंपल सा लग रहा है, ठीक है। सी से सेवन प्लस फोर है, तो इसमें तो प्लस फाइव हो गया। फिर उसके बाद एस से वाई यहाँ पे कितना है, प्लस सिक्स है, ठीक है। तो यहाँ पे plus one plus two plus three plus four है, तो सेम आप इसे जोकर को भी कर सकते हैं, ठीक है। जोकर में आप प्लस वन करेंगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, के आ जाएगा, तो के आ जाएगा। उसके बाद ओ में आपका प्लस टू करेंगे, ठीक है, ओ में तो पंद्रह दो सत्रह हो जाएगा, तो क्यू आएगा। के में प्लस तीन करेंगे तो आपके पास आ जाएगा के आपका तीन चौदह आ जाएगा, यानी कि एन आएगा। ई में प्लस फोर, आई आर में प्लस फाइव आपके पास अट्ठारह तेईस डब्लू आ जाएगा। तो ऑप्शन देखें कौन सा है, Q K Q N K Q N I W, last option है, फोर्थ ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। लॉजिक आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट आप देखें वर्च्यू को लिखा गया है V I R T U E, तो वर्च्यू को यहाँ पे लिखा गया है X C B Y A N. तो सोचें यहाँ पे किस तरीके से लिखा गया, आपको सोचना है यहाँ पे क्या पैटर्न हो सकता है, उसी तरीके से आपको करना है। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे आर से एक्स, ठीक है, क्रॉस में देखें, ठीक है, मुझे क्रॉस में ही नज़र आ रहा है, ठीक है, क्रॉस में नज़र कैसे आ रहा है, अगर देखें आर से वी से बी गया है, ठीक है, वी से बी है यहाँ पे, वी से बी जो है आपका बाईस, बाईस में आप देखेंगे चार, चार आपका छब्बीस दो प्लस सिक्स ऐसे किया गया, और आर से एक्स, आर से एक्स यानी कि यहाँ भी प्लस सिक्स किया गया, ठीक है, और यहाँ पे आई से, आई से सी, तो आई से सी यहाँ पे माइनस नाइन, माइनस सिक्स किया गया। तो समझ में आ रहा है आपको क्या किया गया, ठीक है, क्रॉस में वी से प्लस सिक्स किया गया और आर से एक्स प्लस, और यहाँ पे आप देखेंगे टी से एन यहाँ पे माइनस सिक्स है, और ई से वाई आपका यहाँ पे, यहाँ भी माइनस सिक्स है, और यू से ए यहाँ पे, यू से ए जो है यहाँ पे प्लस सिक्स है, ठीक है, इक्कीस में प्लस सिक्स करेंगे तो ए आ जाएगा। तो समझ में आ गया आपको लॉजिक क्या है, वी से यहाँ पे बी जा रहे हैं प्लस सिक्स है, आर से प्लस सिक्स है और आई से माइनस सिक्स है, ठीक है। ये आपको प्रैक्टिस करेंगे तभी आपसे होगा। ये नए लॉजिक है, नए लॉजिक क्या है, बस आपको थोड़ा सा टाइम लग रहा है, देखना पड़ेगा कि कैसे लिखा गया है। तो ये पैटर्न यहाँ पे अब आप मॉडेस्ट को कैसे लिखेंगे, M O D E S T, modest को कैसे लिखेंगे आप देखेंगे, पहले आपका फर्स्ट जो है थर्ड वाले को प्लस सिक्स करके, तो इसे आप प्लस सिक्स करेंगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, चार छः दस होता है, तो यहाँ पे जे आ जाएगा। और फिर उसके बाद ओ यहाँ पे आपका माइनस सिक्स करना है, तो ओ में से माइनस सिक्स करेंगे तो आपके पास क्या आएगा, ओ में से पंद्रह होता है, माइनस सिक्स करेंगे तो आई आ जाएगा, तो इसका मतलब आपके पास नाइन आता है तो आई हो गया। उसके बाद एम में आपको प्लस सिक्स करना है, ये आपका माइनस सिक्स था, प्लस सिक्स तो एम आपका तेरह होता है, तेरह छः उन्नीस होता है, तो जे आई एस आ जाएगा। तो ऑप्शन देखें जे आई एस, तो ये तो कैंसिल हो गए, तो दो ऑप्शन है, फिर करें आप इसे, तो यहाँ पे जो टी से आपको क्या करना है, टी से आपको माइनस सिक्स करना है, तो टी से आप माइनस सिक्स करेंगे तो बीस में से आप माइनस सिक्स करेंगे तो फोर्टीन आएगा, और फोर्टीन आपका एन होता है, तो यहाँ पे आपका आ जाएगा एन आ जाएगा, जे आई एस एन. अब ऑप्शन आपको मिल गया होगा, ठीक है, जे आई एस एन, तो आपका थर्ड ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा। फिर भी आप इसे चेक करें जो मैंने आपको पैटर्न बताया है, तो आप यहाँ से ई से आप माइनस सिक्स करेंगे तो आपके पास वाई आएगा, और एस से आपको प्लस सिक्स करना है यहाँ पे, ठीक है, तो एस से प्लस सिक्स करेंगे तो पच्चीस होगा, पच्चीस वाई, तो आपका J I S N Y Y हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन इसका आंसर हो गया, ठीक है। समझ में आ रहा होगा आपको, लॉजिक आपको समझ में आ रहे होंगे, ठीक है। वीडियो पसंद आ रही है, मेहनत लग रही है इसमें, तो मेहनत मेरी है, तो आपको क्या करना है, शेयर करना है, ठीक है, सब्सक्राइब करना है चैनल को। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि किसी निश्चित कूट भाषा में डिस्क को 65 लिखा गया है, वायर को 53 लिखा गया है, उसी भाषा में सी ई एल एल को क्या लिखेंगे? तो यहाँ पे आपको करना है, तो यहाँ पे आप कैसे करेंगे, ठीक है, डिस्क को अगर आप इसका सम करते हैं, ठीक है, डिस्क का अगर आप नॉर्मल सम करते तो आपको मिल जाएगा ठीक है, ये आपका हो गया चार नौ चार तेरह, तेरह उन्नीस, तेरह ग्यारह, तो ये आपका सिक्सटी फाइव के आसपास नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे आप दूसरा जो लॉजिक करेंगे अपोजिट का सम करेंगे, तो डी का अपोजिट आपका क्या होता है डब्लू तेईस प्लस आई का अपोजिट अट्ठारह, ठीक है, नाइन होता है, ठीक है, आई का अपोजिट आर होता है, आर मतलब अट्ठारह होता है, पोजीशन होती है, ठीक है। एस का अपोजिट आपका यहाँ पे कितना होता है, ठीक है, एस का अपोजिट आप लिखेंगे आठ प्लस के का अपोजिट आपका होता है, के का आपका पी सोलह, तो इसको सम करेंगे तो ये आपके पास कितना आ जाएगा, ठीक है, ये आप देखेंगे आठ आठ सोलह, सोलह और छः बाईस, ठीक है, ये आपका सिक्सटी फाइव आ गया। तो ये आपका लॉजिक हो गया, अपोजिट का सम दिया गया है, ठीक है। आप चेक कर सकते हैं, आप वायर को भी चेक करने को कर सकते हैं, लेकिन आप सीधे आंसर का करें, जैसे मैं आपको बता रहा हूँ। वायर का आप करेंगे तो यहाँ पर डब फोर हो जाएगा, आई का अट्ठारह होगा, ये आपका नाइन आ जाएगा और ई का आपके पास आ जाएगा बाईस। तो इसका सम करेंगे तो ये आपके पास कितना आ जाएगा, आठ दो दस, दस नौ उन्नीस चार तेईस, तो ये आपका फिफ्टी थ्री आ गया, ठीक है। तो समझ में आ गया। आप सेल को कैसे करेंगे ये कर लीजिए। सी का अपोजिट एक्स होता है ट्वेंटी फोर, ई का अपोजिट आपका वी होता है बाईस, तो एल का आपका पंद्रह होता है, तो पंद्रह प्लस पंद्रह तीस हो गया, ठीक है, तीस बीस पचास, पचास बीस सत्तर, सत्तर और छः छिहत्तर हो गया, तो सेवेंटी सिक्स इसका आंसर आएगा, जो कि आपका सेकंड ऑप्शन है, ठीक है। लॉजिक आपको क्लियर होगा, अपोजिट का सम किया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हैम्पर को लिखा गया है वन सेवन टू, ठीक है, यहाँ पे आप देखें किस तरीके से लिखा गया है, H A M P E R, ठीक है, H A M P E R, hamper को लिखा गया है सत्रह दो बारह बत्तीस बीस और आपका छत्तीस, ठीक है। इनकी पोजीशन लिख लेता हूँ इसके ऊपर। इनकी पोजीशन आपकी है एच की आपकी आर, एच की आपकी पोजीशन है, सॉरी यहाँ पे एच, ठीक है, तो एच की पोजीशन यहाँ पे आठ है, ठीक है, आठ से आपका सत्रह का बड़ा लंबा गैप हो जाएगा, ए को टू लिखा गया, ठीक है, ए को टू लिखा गया, ठीक है, तो ए में आप कह सकते हैं कि प्लस वन हो सकता है। उसके बाद आपको एम का आपका बारह है, ठीक है, तेरह से एक कम है, पी आपका सोलह को बत्तीस हो गया यहाँ पे, ठीक है। इस तरीके से आपका यहाँ पे लॉजिक थोड़ा सा अटपटा लग रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे फिर से करते हैं, फिर से देखते हैं, यहाँ पे एच है, एच को यहाँ पे सत्रह लिखा है, तो हाँ यहाँ पे एक चीज़ है, एच का अपोजिट होता है कितना, एच का अपोजिट उन्नीस होता है, तो उन्नीस लिख दिया, उन्नीस में से आपका माइनस टू किया सत्रह हो गया, और ए को इन्होंने डबल कर दिया है, ठीक है। उसके बाद एम, एम का अपोजिट होता है आपका कितना, फोर्टीन, फोर्टीन से माइनस टू किया तो बारह मिल गया। उसके बाद पी को डबल कर दिया, पी को डबल किया है, ठीक है, डबल का मतलब सोलह होती है इसकी पोजीशन, बत्तीस लिखा गया है। और ई का आपका अपोजिट होता है कितना, ई का अपोजिट होता है बाईस, बाईस में से दो गया बीस लिखा गया, और आर का आपको डबल किया है छत्तीस, ठीक हो गया। तो यहाँ पे लॉजिक समझ में आ गया। लॉजिक क्या है, पहले एच है, एच का अपोजिट जो है उन्नीस होता है, ठीक है, एस होता है, एस की पोजीशन उन्नीस, उन्नीस में से दो माइनस किया सत्रह आ गया। उसके बाद जो नेक्स्ट है उसका डबल कर दिया गया, फिर आपका अपोजिट का अपोजिट की पोजीशन, फिर माइनस टू। समझ में आ रहा है लॉजिक कैसे है, ठीक है। ऐसे ही लॉजिक आते हैं, आपको ऐसे ही करना पड़ेगा, प्रैक्टिस करेंगे तो आपसे हो जाएगा वहाँ पे, ठीक है। लेकिन टाइम जरूर लगता है, लेकिन प्रैक्टिस करेंगे तभी होगा, और लॉजिक आपको पता होनी चाहिए, आपने ऐसे क्वेश्चन की प्रैक्टिस होनी चाहिए। तो इंसल्ट में भी इसे करके देख लेते हैं हम, ठीक है, I N S U L T. तो यहाँ पर आप देखेंगे सबसे पहले मैंने क्या कहा, जो भी इसका अपोजिट है, आई का अपोजिट अट्ठारह होता है, अट्ठारह में से दो माइनस करना है तो आपके पास सोलह आ गया। फिर एन का आपका चौदह होता है, ठीक है, पोजीशन नेक्स्ट में आपका चौदह होता है, इसका डबल करना है, ठीक है, डबल लिखा है मैंने, ठीक है, डबल अट्ठाईस आ जाएगा। फिर एस का आपका अपोजिट होता है आठ, आठ में से दो माइनस करना है, ठीक है, यहाँ पे आठ होता है, आठ में से दो माइनस करना है तो आपके पास छः आ जाएगा। फिर यू होता है, यू आपका इक्कीस होता है, इक्कीस का डबल बयालीस, एल आपका बारह होता है, एल का अपोजिट पंद्रह, पंद्रह में से दो तेरह, और फिर इसका बीस का अपोजिट चालीस, ठीक है। लॉजिक समझ में आ गया होगा, आप देख रहे हैं। तो इसी से हम आंसर भी निकाल देंगे। अब हमें आंसर निकालना है किसका, सेफ्टी का, S A F E T Y. तो जैसे ही आपको लॉजिक समझ में आ गया तो अब आपका काम हो गया है, ठीक है, आपकी मेहनत हो गई है। अब इसके बाद आपको क्या करना है, ऑप्शन जरूर देखना है। तो सबसे पहले एस का अपोजिट क्या होता है, एस का अपोजिट एच, एच होता है, तो एच की वैल्यू आठ होती है, तो आठ में से टू माइनस करेंगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, छः आ जाएगा, ठीक है। तो आठ में से छः आ जाएगा तो यहाँ पे आप छः लिख देंगे, ठीक है, सॉरी यहाँ पे माइनस टू होगा तो छः से स्टार्ट होगा, साढ़े छः से स्टार्ट है, फिर डबल करना है, एक का डबल टू हो गया तो बासठ होगा आपका, तो ये ऑप्शन कैंसिल हो गए। अब आपने देख लिया बासठ हो गया। नेक्स्ट आप देखेंगे एफ का अपोजिट क्या होता है, एफ का अपोजिट होता है यू, यू में से इक्कीस में से दो माइनस करेंगे, इक्कीस में से दो माइनस करेंगे तो आपके पास उन्नीस आ जाएगा, छः दो, ठीक है, छः दो आपके पास कितना आ जाएगा, एफ का यू होता है इक्कीस में से आपका दो उन्नीस आ जाएगा, तो उन्नीस आ जाएगा तो आप देखेंगे कि छः दो उन्नीस आपका फोर्थ ऑप्शन में यही आपका आंसर हो जाएगा। अब आपको आगे चेक करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, यहीं पर आपको टाइम बचाना है। फिर ई का आपको दस कर लेना है अपोजिट, फिर आपका यहाँ पर टी आपका सेवन होता है, सेवन में से दो फाइव, और फिर पच्चीस, पच्चीस का यहाँ पर डबल करना है पचास। तो आप देख सकते हैं आंसर आपका आ गया, लॉजिक मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, फोर्थ ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखें, नेक्स्ट क्या होगा यहाँ पे। नेक्स्ट है ऑर्गन को लिखा गया है और फिंगर को ये लिखा गया है, नेक को लिखना है, ठीक है। तो इस सीजीएल में भी दो क्वेश्चन आते हैं कोडिंग डिकोडिंग से, इसलिए आपका ये इंपॉर्टेंट है, आपको देखना कैसे करना है ये ज़रूरी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखें, पहले खुद से करें फिर देखें यहाँ पे क्या हो सकता है। ऑर्गन को सत्रह लिखा गया है, फिर चौदह है, फिर पंद्रह है, फिर अट्ठारह है, तो कुछ बनाएं इसका क्या है, खुद से करने की कोशिश करें पहले, फिर देखें। तो यहाँ पर जो है organ O R G A N, ठीक है, ऑर्गन की जो वैल्यू होती है मैं वैल्यू लिख लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको लॉजिक बताता हूँ, ठीक है, आपको अच्छा लॉजिक लगेगा, ठीक है, अच्छे क्वेश्चन है, ठीक है, प्रैक्टिस के बिना नहीं होंगे। तो ऑर्गन का आपके जो पोजीशन होती है वो आपकी क्या होती है, ये पंद्रह, ठीक है, पंद्रह होती है इसकी, ओ की पंद्रह, आर की आपकी होती है, ठीक है, सॉरी यहाँ पे पंद्रह, यहाँ पे सत्रह लिखा गया है, ठीक है। चलो मैं पोजीशन लिख लेता हूँ, ये पंद्रह है, आर की अट्ठारह है और जी की सेवन है, ए की आपकी लिखा गया है, ए की आपकी वन है और एन की आपकी कितनी है, चौदह, ठीक है। अब आप देखो जो मैंने नंबर लिखे ना पोजीशन, यही नंबर यहाँ पर लिखे गए, लेकिन लिखे कैसे गए, इंक्रीजिंग ऑर्डर में, इंक्रीजिंग ऑर्डर में ये नंबर लिखे गए, यानी कि सबसे छोटा इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखे गए, ठीक है, इंक्रीजिंग ऑर्डर में ये नंबर लिखे गए। तो आप देखें सबसे छोटा कौन सा होता है, वन होता है, तो वन आ गया, फिर उससे बड़ा सेवन आ गया, सेवन से बड़ा आपका चौदह, फिर चौदह से बड़ा आपका पंद्रह और पंद्रह से अट्ठारह। तो लॉजिक देखें, समझ में आ गया आपको कैसे लिखा गया है, वन सेवन फोर्टीन फिफ्टीन एटीन। तो ये आपका अच्छा लॉजिक है। इसी तरीके से आप क्वेश्चन करें। अब देखो फिंगर में क्या है, फिंगर में आप देखें सबसे छोटा कौन सा होता है, ई होता है, तो ई सबसे पहले फाइव लिखा गया। अब मैं इसे सॉल्व करके नहीं बता रहा क्योंकि लॉजिक मैंने आपको बता दिया, तो सेम है। ई के बाद आपका आई आता, ई के बाद आपका एफ आता है, एफ की पोजीशन छः लिखी गई है, ठीक है। यहाँ पे अब सीधे सॉल्यूशन करते हैं, लॉजिक मैंने बता दिया। अब N E C K, N E C K में आपका सबसे छोटा, ठीक है, पहले वैल्यू लिख लेते हैं एन ई सी के की, ठीक है। एन ई सी के की वैल्यू आप देखेंगे चौदह पाँच तीन इलेवन, तो सबसे छोटा कौन सा है इसमें, तीन है, तो तीन पहले आ गया, उससे बाद उसके बाद फाइव है, उसके बाद इलेवन है, फिर फोर्टीन है। तो आप देखें कौन से ऑप्शन में है ये, तो आपको फर्स्ट ऑप्शन नजर आएगा three five triple one four, तो आपका फर्स्ट ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है हायर को लिखा गया, तो यहाँ पे आप देखें जे I H S F है, मेरे को हाँ ठीक है जो भी है, तो हायर को कैसे करेंगे, यहाँ पर देखेंगे H I G H E R, higher को लिखा गया है J I I H S F, ठीक है। तो यहाँ पे जो है मुझे क्रॉस नज़र आ रहा है, देखो आई है, आई से जे गया प्लस वन किया गया है, एच से आपका आई गया माइनस वन किया गया, ठीक है, प्लस वन माइनस वन है शायद, एच सॉरी प्लस वन ही है ये, ठीक है, आठ प्लस नौ प्लस वन है। उसके बाद देखें जी से एच प्लस वन, एस से आई प्लस वन, क्रॉस में सिंपल सा है प्लस वन प्लस वन किया गया, ठीक है, प्लस वन, ठीक है, आर से एस प्लस वन। तो आपको कर लेना कोडिंग को भी, C O D I N G coding को, ओ में प्लस वन करेंगे तो पी आ जाएगा, सी में प्लस वन करेंगे D, D E I J आ जाएगा यहाँ पे, और यहाँ पे एन ओ और जी एच आ जाएगा। तो ये आपका ऑप्शन देखें P D P D J E H O, आपका सेकेंड ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। लॉजिक इजी है, आसान है, इस तरीके से इसका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है आपका चेक को लिखा गया है C H E C K, check को लिखा गया है यहाँ पे छः सोलह पाँच छः बाईस, ठीक है। और सर्ज को लिखा गया है S U R G E, surge को लिखा गया है, वैसे तो आप एक ही चेक करें, ये आपका लिखा गया उनचालीस इक्कीस छत्तीस और चौदह और पाँच। तो यहाँ पे आप देखें, आपको बताना है priest, P R I E S T, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखें सी की पोजीशन तीन होती है, एच की आठ होती है, ई की फाइव होती है, सी की तीन होती है, एक ए की इलेवन। अब समझ में आ रहा होगा, तीन का डबल लिखा गया है छः और एच का डबल आपका सोलह, ठीक है, एच का डबल सोलह और ई आपका वोवल है, उसकी सीधे पोजीशन लिखी गई है, यहाँ पे डबल नहीं किया गया, ये आपको समझना है। सी का डबल सिक्स है और के का डबल इलेवन बाईस है, तो समझ में आ गया, यहाँ पे डबल लिखा गया है। तो सेम आप इसे भी करेंगे, पी का डबल आपका कितना हो जाएगा, बत्तीस हो जाएगा, और आर का डबल छत्तीस और आई की पोजीशन नाइन, ई की पोजीशन फाइव, एस का डबल उन्नीस होती है पोजीशन अड़तीस और बीस का डबल चालीस। ऑप्शन है ये वाला, देखें बत्तीस छत्तीस बत्तीस छत्तीस नौ नौ पाँच नौ पाँच तीन आठ चार जीरो, तो थर्ड ऑप्शन यहाँ पर है, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। तो आप इसमें भी चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपका कितना है, ये आपका उनचालीस है, तो उन्नीस का डबल अड़तीस होता है। तो ये क्वेश्चन यहाँ पे गलत है, अगर जिसको जो भी शिफ्ट का ये क्वेश्चन है यहाँ पे आपको नंबर पूरे मिलेंगे, अगर आपसे नहीं हुआ है तो उन्नीस का डबल अड़तीस है, यू की पोजीशन लिखी गई है, देखो आर का डबल छत्तीस लिखा गया है, जी का डबल चौदह और ई का डबल, ई की पोजीशन फाइव लिखी गई है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ये क्वेश्चन गलत है यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे अड़तीस होना चाहिए, आप देख सकते हैं आंसर भी हमें मिल रहा है इस लॉजिक के हिसाब से, तो यही आपका यहाँ पे आंसर होगा। तो इसे आप रिव्यू के लिए कर सकते हैं, ऑब्जेक्शन कर सकते हैं, इसका आंसर आपका थर्ड ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है, ये आपको बताना है कि यहाँ पे क्या होगा, सोचें यहाँ पे क्या है, खुद से करने की सोचें पहले, ठीक है। तो यहाँ पे ट्रेलर को लिखा गया T R A I L E R, trailer को लिखा गया है Q P X G I C O. तो यहाँ पे मैं आपको लॉजिक बताता हूँ, यहाँ पे लॉजिक क्या है। तो आप देखें टी से आपका क्यू में गए तो माइनस थ्री किया गया है, आर से पी में जा रहे हैं तो आर से पी में आपका कितना किया गया है, तो आर से माइनस टू है, फिर ए से एक्स माइनस थ्री, फिर आपका आई से माइनस टू, फिर आपका माइनस थ्री, फिर माइनस टू और आर से आपका माइनस थ्री। तो यहाँ पे माइनस थ्री माइनस टू का लॉजिक है। तो आप सीधे करें, ए से आपको माइनस थ्री करेंगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, ए से माइनस थ्री करेंगे तो आपके पास एक्स आ जाएगा, फिर माइनस टू करेंगे, ठीक है, एक्स से शुरू हो रहा है तो एक्स से शुरू हो रहा है तो ये आपके कैंसिल हो गए। उसके बाद आप नेक्स्ट देखें, एल से माइनस टू करेंगे तो बारह में से दो जाएगा तो दस, दस जी आएगा, तो आपका जो आंसर आएगा एक्स जे से शुरू होगा। आप देखें कौन सा ऑप्शन है, तो आपका सेकंड ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा। आप फिर भी इसे कर सकते हैं, लॉजिक मैंने बता दिया है, minus three minus two minus three minus two है, तो इसका आंसर आपका सेकेंड ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है, समझ में आ गया, यही आप यहाँ भी करें। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
नेक्स्ट है यहाँ पे टुगेदर को 119 लिखा गया है, तो आपको मास्टर को बताना है। तो इसमें सबसे पहले आप कौन सा कर लें, आप मास्टर वाला करें, ठीक है, सबसे छोटा यही होता है, इससे आप देख सकते हैं, ठीक है, ये आगे हो या पीछे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन ये छोटा है, इसमें आप इसमें ज़्यादा कम अल्फ़ाबेट है तो ये जल्दी हो सकता है। तो मास्टर को आप करेंगे तो सबसे पहले आपने देखा तेरह प्लस इलेवन प्लस उन्नीस प्लस बीस प्लस पाँच प्लस अट्ठारह, तो इसका सम करेंगे तो ये आपके पास सेवेंटी सिक्स आ गया। तो सेवेंटी सिक्स इसके आसपास नहीं है, तो आप दूसरा तरीका हो सकता है यहाँ पे, ठीक है, सेवेंटी सिक्स नहीं है तो यहाँ पे अपोजिट वाला देख सकते हैं, ये कॉमन लॉजिक है, ठीक है, इसलिए हम सीधे ये लॉजिक देखते हैं, ठीक है, यही लॉजिक यहाँ पे होते हैं। बहुत सारे क्वेश्चन करने के बाद आपको पता होगा कोडिंग डिकोडिंग में, इसलिए यही लॉजिक हम देखते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पे आप देखें मास्टर एम का अपोजिट चौदह होता है, चौदह लिख दिया, ठीक है, ए का अपोजिट छब्बीस, फिर एस का अपोजिट एच होता है आठ, और टी का अपोजिट आपका सेवन होता है, सेवन लिख दिया, फिर आपके पास ई का बाईस, फिर नौ। तो इसका आप सम करेंगे तो ये आपका सम जो आ जाएगा ये आपका एट्टी सिक्स आ रहा है, तो एट्टी सिक्स आ रहा है जबकि यहाँ पे एट्टी सेवन, तो यानी कि प्लस वन ऐड हो रहा है, तो ये एट्टी सेवन हो गया। अब आप सीधे इसका कर लीजिए रिवर्स में, तो यहाँ पे आर का अपोजिट करेंगे नौ हो जाएगा, और ई का बाईस प्लस we का जो अपोजिट है आपका यहाँ पे फाइव होगा, ठीक है, फिर बाईस, फिर आर नाइन हो जाएगा, ठीक है, अपोजिट एस आपका एच आठ हो जाएगा, और उसके बाद ई बाईस। तो इसका आप सम करेंगे तो ये सम आपके पास हो जाएगा नाइन्टी सेवन, तो नाइन्टी सेवन में एक जोड़ना है तो एक जोड़ेंगे नाइन्टी एट हो जाएगा, तो यहाँ पे जो आंसर आ जाएगा आपका नाइन्टी एट आ जाएगा, ठीक है। तो ये आपको सम वहाँ पे आना चाहिए, इस तरीके से आप कर सकते हैं। आप चाहें तो टुगेदर को भी चेक कर लीजिए, टुगेदर का आपको यहाँ पे क्या करना है, अपोजिट का सम प्लस वन करना है, ठीक है। टुगेदर को आप चेक कर सकते हैं, ठीक है, वही आंसर आएगा जो लॉजिक यहाँ पर है, ठीक है। ये आपका इसका जो सम आएगा वो एक सौ अट्ठारह आएगा प्लस एक, एक सौ उन्नीस हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है आपका फॉर्च्यून को ये लिखा गया, आपको अक्टूबर को बताना है किस प्रकार लिखा जाएगा, ठीक है। तो सोचें यहाँ पे क्या होगा, तो फॉर्च्यून को लिख देता हूँ मैं यहाँ पे फॉर्च्यून, ठीक है, F O R T U N E. तो फॉर्च्यून को लिखा गया सेवन, सोलह, उन्नीस, इक्कीस, बाईस, पंद्रह, छः। तो ये तो सिंपल लग रहा है, ठीक है। ये आपकी पोजीशन प्लस वन है, ठीक है, प्लस वन इनकी एफ की पोजीशन आपकी कितनी होती है, छः होती है, तो छः प्लस एक सात, प्लस वन प्लस वन है, ठीक है, सिंपल सा है, प्लस वन प्लस वन है। तो सेम कर लीजिए इसे, प्लस वन प्लस वन। तो यहाँ पे ओ में प्लस वन करेंगे तो आपका ओ के बाद पी, सी के बाद डी, टी के बाद आपका यू आ जाएगा, पी डी यू, ओ के बाद पी, बी सी हो गया, ई एफ हो गया, आर के बाद एस। तो ये आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। सॉरी, यहाँ पे आपको पोजीशन लिखनी है, तो पोजीशन आपकी कितनी आ जाएगी, सोलह चार इक्कीस सोलह तीन तीन और उन्नीस। तो ये आपकी पोजीशन आ जाएगी। तो आप देखें कौन सा ऑप्शन है, तो आप, आप देखेंगे ये आपका फर्स्ट ऑप्शन है, सोलह चार इक्कीस इक्कीस सोलह तीन, ठीक है, सोलह सोलह हो गया, बयालीस है, फिर आपके पास इलेवन है, फिर सिक्सटी थ्री है, ठीक है, एफ़ की पोजीशन यहाँ पे, ठीक है, एफ़ की छः है, ठीक है, छः उन्नीस, ठीक है, समझ में आ गया क्या है, प्लस वन प्लस वन, ये सिंपल सा लॉजिक है, प्लस वन कर रखा है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है आपका इंडोर्स को लिखा गया है, तो आपको इंस्ट्रक्ट को क्या लिखना है ये बताना है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि ये भी आपको सिंपल अपोजिट दिख रहा है, ई का अपोजिट we लिखा गया है, एन का अपोजिट एम है, डी का डब्लू है, ओ का एल है, आर का आर का आपका आई है, ठीक है, उसके बाद आप देख सकते हैं एस का एच है, ई का वी है। तो सिंपल सा है, अगर आपने क्वेश्चन किए हुए तो आपको ऐसे ही दिखेगा और ये आसान सा क्वेश्चन है, इसमें आपको टाइम नहीं लगना चाहिए, तो आप सीधे कर लीजिए। आई का अपोजिट क्या होगा, आई का अपोजिट यहाँ पे क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा, तो आर आ जाएगा। उसके बाद एन का अपोजिट क्या होगा, एन का एम हो जाएगा, आर एम से स्टार्ट होगा, तो ऑप्शन देखेंगे तो ये ऑप्शन कैंसिल हो जाएंगे। फिर एस का अपोजिट आप देखेंगे एच होगा, टी का आपका जी हो जाएगा, आर का आई हो गया, यू का एफ, ठीक है, सी का आपका हो जाएगा एक्स और टी का जी। तो ये आपका आंसर आ जाएगा। ये कौन से ऑप्शन में, R M H, R M H G I F X G, तो फोर्थ ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है, समझ में आ रहा होगा आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है आपको गॉड को पंद्रह लिखा गया है, तो डेविल को क्या लिखेंगे, तो यहाँ पे आप देखें कि जी, ठीक है, गॉड को पंद्रह है, तो यानी कि आप गॉड को अगर आप इसकी पोजीशन का सम करेंगे पंद्रह से ज़्यादा आएगा, तो कहीं ना कहीं पोजीशन का सम नहीं है, ये आपको पहले ही पता लग जाना चाहिए। तो अब क्या होगा, वॉवल हो सकता है, ठीक है, जैसे वॉवल आप देख सकते हैं यहाँ पर ए ई आई ओ यू होते हैं, तो इनकी पोजीशन one two three four five है, तो कहीं ना कहीं इसका रोल होगा यहाँ पे। तो आप देखें जी की पोजीशन होती है सेवन, अब वॉवल ओ हो गया तो ओ की पोजीशन यहाँ पे कितनी होती है, फोर होती है, ठीक है, फोर, तो आपने फोर लिख दिया। और डी की पोजीशन आपकी कितनी होती है, फोर, तो इसका सम करेंगे सात चार ग्यारह चार पंद्रह, तो समझ में आ गया, पंद्रह आ गया, तो यही आपका है। डी का आपका यहाँ पे चार, ई की पोजीशन आपको ये दो लिखनी है, ठीक है, दो ये ये वाली पोजीशन लिखनी है, ठीक है, आपको वॉवल की पोजीशन, ठीक है, तो दो हो गया। बी आप वी आपका कितना हो जाएगा बाईस, आई आपका हो जाएगा यहाँ पे तीन और एल आपका हो जाएगा यहाँ पे बारह। तो इसका आप सम करेंगे तो इसका आपका सम कितना आ जाएगा, इसका सम आपका आ जाएगा फोर्टी थ्री। तो अब आपको ह्यूमन का करना है, तो एच का आपका आठ है, यू की पोजीशन आप देखेंगे फाइव होती है, फाइव करेंगे, एम की पोजीशन तेरह, ई की पोजीशन टू होती है, ठीक है, वॉवल में टू, और एन की पोजीशन चौदह। तो इसे आप सम करेंगे तो आपके पास आ जाएगा कितना, आठ पाँच तेरह, छब्बीस, छब्बीस और सोलह, ठीक है, तो ये आपको कितना आ जाएगा, छब्बीस और सोलह आपका बयालीस आ जाएगा, ठीक है। तो आपका आंसर कौन सा हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा। लॉजिक आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। कंसोनेंट की पोजीशन लिखी गई है और जो आपका वॉवल्स हैं उनकी आपकी जो वॉवल्स की पोजीशन है वो लिखी गई है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है डी ओ आर एम को ये लिखा गया है, तो आपको फर्स्ट को ये लिखा गया तो आपको बताना है कैंसर को क्या लिखा जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखें डी ओ आर एम है, डी ओ आर एम को लिखा गया है, तो आप देखें डी ओ आर एम को लिखा गया है फोर फोर, ठीक है, ओ को आपको लिखा गया थर्टी, आर आपका थर्टी सिक्स हो गया और एम छब्बीस। तो यहाँ पे क्या है, तो यहाँ पे आप इनकी पोजीशन देखें, ठीक है, इसकी पोजीशन चार होती है, इसकी पंद्रह होती है, आर की अट्ठारह होती है, ये तेरह। तो ये आप देखें, ये चार को चार लिखा गया, पंद्रह को डबल किया गया तीस, अट्ठारह का डबल छत्तीस, तेरह का डबल छब्बीस। तो सेम आप फर्स्ट में भी चेक कर सकते हैं, F I R S T. First में आपका क्या है, एफ को छः लिखा गया, आई तीन का डबल, ठीक है, आई का तीन का डबल नाइन है और आपका अट्ठारह का डबल छत्तीस लिखा गया है, एस के बाद उन्नीस का अड़तीस और टी का चालीस। तो समझ में आ गया होगा आपका क्या है यहाँ पे, ठीक है। पहला जो है वो तो आपको सीधे उसकी वैल्यू लिखी है, बाकी का डबल किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे हम कैंसर का करके देखते हैं, C A N C E R, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखें कैंसर को सी को यहाँ पे लिखा गया है तीन, ठीक है, तीन, लेकिन ए को यहाँ पे अगर हम डबल करेंगे तो दो आ जाएगा और एन का डबल अट्ठाईस होगा और सी का आपको यहाँ पे सी का डबल करेंगे छः होगा और ई का आपका दस होगा और आर का आप छत्तीस करेंगे। तो इस हिसाब से आप देखें कौन सा ऑप्शन है, तीन दो अट्ठाईस, तीन दो अट्ठाईस, तो इस हिसाब से तो कोई ऑप्शन ही नहीं आ रहा है। तो इसका मतलब यहाँ पर कुछ और लॉजिक है, ठीक है। लॉजिक तो आपका यही है, लेकिन यहाँ पे अब क्या है मुझे समझ में आ गया, मैं आपको बताता हूँ क्या है। यहाँ पे तीन का छः लिखा गया है, आई को नाइन लिखा गया है, आर को छत्तीस, ठीक है, ठीक है, सॉरी यहाँ पे आई की वैल्यू नाइन लिखी गई है, ठीक है। तो यहाँ पर भी आपका डबल नहीं किया गया है। अच्छा, अब समझ में आ गया मेरे। तो यहाँ पे क्या है आपका, यहाँ पे जो है, तो यहाँ पे मैं आपको लॉजिक बताऊँ तो यहाँ पे लॉजिक ऐसा है, देखो जो आपका सिंगल डिजिट है, यानी कि डी आपका चार है, सिंगल है, ठीक है, सिंगल पोजीशन है इसकी चार, तो चार सिंगल डिजिट है तो उसको सिंगल लिखा गया है, जो डबल डिजिट है उसका डबल किया गया। तो आप देखें एफ की पोजीशन छः होती है तो छः ही लिखा गया, आई की पोजीशन नाइन होती है तो नाइन लिखा गया, और आर की आर अट्ठारह डबल डिजिट का है तो इसका डबल कर दिया गया है, एस उन्नीस है तो इसका डबल कर दिया गया, टी बीस है तो इसका डबल कर दिया गया। तो आप कैंसर में देखें C A N C E R, तो यहाँ पर क्या है, इस तरीके से आपको करना है, वहाँ पर आप करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। सी की सी आपका सिंगल है तो तीन लिख दिया, ए आपका सिंगल है तो इसका सिंगल, ठीक है, वन से मल्टीप्लाई किया सिंगल जो है, एन आपका फोर्टीन है, डबल डिजिट का है तो डबल कर दिया, सी आपका सिंगल है तीन तो इसको तीन लिख दिया, ई आपका सिंगल है पाँच तो इसे पाँच लिखा, आर अट्ठारह छत्तीस। अब देखें आपको ये ऑप्शन नज़र आ जाएगा तीन एक अट्ठाईस पैंतीस छत्तीस, तो थर्ड ऑप्शन इसका आंसर होगा। लॉजिक आपको समझ में आ गया। लॉजिक मैं आपको फिर से बता देता हूँ यहाँ पर है क्या, जो आपका सिंगल डिजिट जिसकी पोजीशन सिंगल डिजिट में यानी कि एक से लेकर नौ तक, उसको तो इन्होंने सिंगल लिखा हुआ है, ठीक है, उसकी पोजीशन लिखी हुई है, लेकिन जो डिजिट डबल में है उसकी डबल पोजीशन, उसको डबल कर दिया गया, यानी कि दुगना कर दिया गया। समझ में आ गया होगा आपको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, काफ़ी क्वेश्चन है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ऑरेंज को लिखा गया है L K L K G T X, ठीक है, मिरेकल को लिखा गया, तो आपको बताना है नेक्स्ट क्या होगा। तो यहाँ पे आप देखें ऑरेंज को O R A N G E, orange को लिखा गया है L K Z G T X. तो यहाँ पे देखें ओ जो है, ओ का अपोजिट लिखा गया है एल, ये अपोजिट है, और आर, आर का के, तो यहाँ पे आपका माइनस सेवन कर दिया गया है। ए का अपोजिट जेड लिखा गया है, एन से फिर माइनस सेवन किया गया है, जी का अपोजिट आपका टी, फिर ई से फिर माइनस सेवन। तो यहाँ पर क्या है, पहले वाले का अल्टरनेट है, पहले वाले का अपोजिट, उसके बाद माइनस सेवन, फिर अपोजिट, फिर माइनस सेवन, फिर अपोजिट, फिर माइनस सेवन, ठीक है। आप मिरेकल को चेक कर लीजिए, एम का अपोजिट एन, फिर आई में से माइनस सेवन बी, तो सेम लॉजिक है, ठीक है। को-, कोड मैंने आपको बता दिया क्या है, तो आप सीधे लॉकडाउन का करिए आप, ठीक है। आप इसे कर सकते हैं अगर आपको डाउट है तो यहाँ पे आप करके देख लीजिएगा एक बार। तो एल का अपोजिट आपको लिखना है तो ओ होगा, फिर पंद्रह में से सात आपको, फिर नेक्स्ट में आपको अपोजिट माइनस सेवन करना है, तो आप पंद्रह में से आप सात माइनस करेंगे तो आपके पास सॉरी यहाँ पे ओ है ना, तो ओ में से सात माइनस करेंगे तो आपके पास आठ आ जाएगा, आठ की वैल्यू यहाँ पे एच आएगी, तो ओ एच होगा। फिर सी का अपोजिट लिखना है एक्स, ओ एच एक्स से शुरू होगा, तो ओ एच एक्स से तो आपका ये ऑप्शन तो नहीं होगा। फिर के में से माइनस सेवन करेंगे तो के में से माइनस सेवन करेंगे तो आपके पास डी आ जाएगा, ठीक है। फिर यहाँ पे इसका अपोजिट डब्लू, फिर ओ में से माइनस सेवन करेंगे तो पंद्रह में से सेवन, फिर से आपका एच आ जाएगा, ठीक है, एच। फिर उसके बाद आप क्या करेंगे, अपोजिट डी होगा, फिर माइनस सेवन जी, तो ये ऑप्शन होगा O H X D W, O H X D W, तो आपका फोर्थ ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। लॉजिक आपका क्लियर है, क्या लॉजिक मैंने बताया, पहले वाले का अपोजिट, दूसरे वाले का माइनस सेवन। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। स्ट्रोक को लिखा गया है आपका, ग्लूटेन को बताना आपका क्या होगा, तो स्ट्रोक को क्या लिखा गया, S T R O K E, stroke को यहाँ पे लिखा गया तेईस सत्रह तेरह तेरह, ठीक है, दस और आपका दस है, आठ नौ। तो यहाँ पे इनकी पोजीशन लिख लेता हूँ मैं, उन्नीस बीस अट्ठारह और ये आपका पंद्रह और ये आपका क्या है, ये आपका इलेवन, ये आपका फाइव, ठीक है। तो यही आपकी पोजीशन है। तो अब देखें इसको कैसे लिखा है, अगर उन्नीस चार तेईस है तो ये यहाँ पे आपका प्लस फोर किया है, फिर उसके बाद माइनस थ्री किया गया है, ठीक है, माइनस थ्री किया है, फिर आपका माइनस फाइव है, फिर आपका माइनस फाइव है, फिर आपका माइनस थ्री है और फिर प्लस फोर है। और अगर हम यहाँ भी देखें जी को चौदह लिखा गया है तो यहाँ पे आपका प्लस, तो ये लॉजिक यहाँ पे काम नहीं कर रहा, तो यहाँ पे एक दूसरा लॉजिक होगा। तो यहाँ पे देखें और क्या लॉजिक हो सकता है।
तो यहाँ एन लिखा गया, तो आप देखें एस का अपोजिट क्या होता है, एस का अपोजिट एच होता है, उसमें अपोजिट प्लस वन, ठीक है, अपोजिट प्लस वन किया गया, ठीक है, एस का अपोजिट एन। तो देखें ई का अपोजिट क्या होता है, आप यहाँ भी देख लें, ठीक है, आपको यहाँ भी देख लें, ई का अपोजिट क्या होता है, बाईस होता है, ठीक है, वी होता है, वी की पोजीशन बाईस, बाईस प्लस वन तेईस। अब देखें टी का अपोजिट सेवन होता है, सेवन प्लस वन एट लिखा गया, ठीक है, क्रॉस में देखें इस तरीके से अपोजिट प्लस वन है, ठीक है, ये अपोजिट प्लस वन है। के का अपोजिट आपका कितना होता है, पी होता है सोलह प्लस वन हो गया, ठीक है, समझ में आ गया। आर का अपोजिट आपका होता है आई, नौ प्लस दस, समझ में आ गया कैसे है, ठीक है। और ओ का अपोजिट यहाँ पे क्या हो जाएगा, एल हो जाएगा, बारह प्लस एक तेरह। तो लॉजिक आपको समझ में आ गया होगा। लॉजिक ये है आपको क्रॉस में अपोजिट है और प्लस वन है, ठीक है। तो क्वेश्चन का मैं, ठीक है, जो पूछा गया वो देख लेता हूँ, आप इसे चेक कर सकते हैं, सेम यही है। तो यहाँ पे चार्ज में आप देखेंगे C H A R G E, तो यहाँ पे आप देखेंगे सी है, तो सी से आपका क्रॉस में जाएगा, सी का अपोजिट क्या होता है, सी का अपोजिट एक्स होता है, तो एक्स यानी कि चौबीस होता है, लेकिन हमें अपोजिट का प्लस वन करना है क्रॉस में। तो यहाँ पे देखेंगे सी का अपोजिट चौबीस, तो लास्ट में आपका पच्चीस आ जाएगा, तो लास्ट में जिसमें पच्चीस नहीं है वो आपका आंसर नहीं होगा, ये नहीं होगा। उसके बाद ई का अपोजिट we होता है, वी क्रॉस में और प्लस वन करना है तो बाईस तेईस होगा, तो तेईस से स्टार्ट होगा। उसके बाद देखें आप जी का, जी का अपोजिट आपका होता है सेवन, जी आपका होता है टे बीस हो गया, तो बीस में प्लस वन इक्कीस, तेईस इक्कीस होगा, तो तेईस इक्कीस है तो ये भी आपका नहीं होगा। उसके बाद आप देखें यहाँ पे ये दूसरा हो गया, एच का अपोजिट होता है एस उन्नीस बीस, तो बीस पच्चीस होगा लास्ट में, तो आपका कौन सा है बीस पच्चीस लास्ट में। अब कौन से ऑप्शन बचा, फोर्थ, तो फोर्थ तो इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। आर का अट्ठारह होता है, तो यहाँ पे उन्नीस आपका अट्ठारह, ठीक है, तो यहाँ पे जी का हो गया, जी का इक्कीस लिख दिया हमने। उसके बाद आपका ये है आपका यहाँ पे तेईस इक्कीस। उसके बाद आप देखेंगे क्या बचा है, C H A R G, A का अपोजिट आपका क्या होता है छब्बीस, छब्बीस में एक जोड़ेंगे सत्ताईस आ जाएगा, और आर का अपोजिट अट्ठारह होता है, अट्ठारह में एक जोड़ेंगे उन्नीस, तो ये आपका टोटल आंसर हो गया तेईस इक्कीस, ठीक है, तेईस इक्कीस, सॉरी आर का यहाँ पे आपका आर का अपोजिट नाइन होता है, नाइन में एक जोड़ेंगे दस होगा, ठीक है, तो यहाँ पे मैंने गलत बोल दिया, तो ये दस आएगा, ठीक है। यहाँ पे आप देखें सी का अपोजिट आपका चौबीस प्लस एक, ई का अपोजिट बाईस प्लस एक, ठीक है, वैसे ही एच का अपोजिट यहाँ पे लिखा है एस उन्नीस प्लस एक, और जी का अपोजिट यहाँ पे लिखा है, ठीक है, जी का बीस प्लस एक इक्कीस, और यहाँ पे आर का अपोजिट, आर का अपोजिट आई होता है, उसमें एक जोड़ेंगे दस हो जाएगा, ठीक है। तो समझ में आ गया होगा, जैसे यहाँ पर था वही लॉजिक है। तो लॉजिक आपका क्या है, अपोजिट क्रॉस में अपोजिट प्लस वन है, ठीक है। इस यहाँ पे कैलेंडर को लिखा गया है, ठीक है, C A L E N D A R, calendar को लिखा गया है nine one four five टू थ्री वन थ्री, ठीक है। तो अब देखें यहाँ पे किस हिसाब से लिखा गया है। तो यहाँ पे अगर आप इनकी पोजीशन लिखते हैं तो इनकी पोजीशन होती है आपकी three one twelve five five fourteen, और डी की पोजीशन होती है आपकी चार और ये वन अट्ठारह, ठीक है। तो आप सोचें इसका क्या लॉजिक है। मैं दूसरा लिखता हूँ, फेस मास्क का लिखा गया, ठीक है। आप सोचें यहाँ पे क्या लॉजिक हो सकता है खुद से, फिर देखें क्या सॉल्यूशन है। तो फेस मास्क को यहाँ पे लिखा गया है, फेस मास्क को टू वन जीरो दस, ठीक है। उसके बाद आपका दस है, दस के बाद वन वन फोर है, ठीक है, वन फोर, फिर उसके बाद है आपका टू थ्री वन सिक्स। तो यहाँ पे आप देखें इनकी पोजीशन आपको देखने में लग रहा होगा, यहाँ पे सी है, सी को क्रॉस में लिखा गया है तो सी का आपका ये है, ठीक है, थ्री, और आर को यहाँ पे क्रॉस में लिखा गया है लेकिन आर का डिजिट सम लिखा गया है। आर की पोजीशन होती है अट्ठारह, अट्ठारह का आठ एक नौ। सेम आप देखें ए, ए को वन लिखा गया है, ठीक है, और इस ए को यहाँ पे क्रॉस में देखें ए वन यहाँ लिखा गया, ए वन यहाँ लिखा गया, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है। यहाँ पे समझ में नहीं आ रहा होगा आपके, फिर भी आप समझिए, मैं बोल भी रहा हूँ। एल की पोजीशन बारह होती है, बारह का वन प्लस टू थ्री यहाँ पे लिखा गया है, ठीक है, इस तरीके से क्रॉस में। उसके बाद देखिए डी की पोजीशन चार यहाँ पे लिखी गई है और एन की पोजीशन चौदह चार एक पाँच यहाँ पे लिखा गया है। अब आप देखें ई को यहाँ पे दो लिखा गया है, जबकि ई की पोजीशन तो पाँच है, सम पाँच आना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे क्या है, मैंने आपको बताया जब भी आप ऐसे फंसेंगे तो अलग दिखेगा, तो आप समझिए वॉवल का कोई खेल है, ए ई आई ओ यू. तो आप यहाँ पे देखें ए ई आई ओ की पोजीशन होती है वन टू थ्री फोर फाइव, जो भी यहाँ पे वॉवल है उनकी पोजीशन लिखी गई है। तो आप देखें ई की पोजीशन यहाँ पे टू है तो यहाँ पे टू लिख दिया गया है। तो समझ में आ गया आपको कैसे लिखा गया। तो आप फेस मास्क में आप देखिए, फेस मास्क में एफ की पोजीशन छः होती है तो यहाँ पे छः लिख दिया। के की पोजीशन इलेवन होती है तो इसका डिजिट सम वन प्लस वन टू यहाँ पे लिख दिया, ठीक है, क्रॉस में। और उसके बाद ए को, ए की पोजीशन वन लिखी गई है और यहाँ पे एस की पोजीशन यहाँ पे उन्नीस होती है और नौ और एक दस आ गया यहाँ पे। समझ में आ रहा है कैसे, ये नौ और एक दस पोजीशन का सम है। उसके बाद सी की पोजीशन यहाँ पे तीन लिख दी गई है, ए की पोजीशन एक लिखी गई है, एम की पोजीशन तेरह होती है, तीन एक चार यहाँ पे लिख दिया। फिर से देखिए ई की पोजीशन यहाँ पे क्या है, टू है, तो ई यहाँ पे दूसरे नंबर पे आता है वॉवल में, तो यहाँ पे टू लिख दिया गया। तो समझ में आ गया होगा आपका, ठीक है। उसके बाद आप देखें आपको क्या लिखना है, सिक्योरिटी का लिखना है, S E C U R I T Y. तो इसे कैसे करेंगे आप देखें, फिर यहाँ पर पच्चीस होती है वाई की तो पाँच दो सात शुरू हो जाएगा, और एस की उन्नीस होती है तो लास्ट में आपका दस आएगा, शुरू में शुरू में आपका सात, लास्ट में दस। अब ई की पोजीशन आपको क्या लिखनी है, ई की पोजीशन दो लिखनी है, ठीक है, तो यहाँ पे दो आ जाएगा। और टी की यहाँ पे बीस होता है तो टू प्लस जीरो टू आ जाएगा। फिर उसके बाद आई आएगा, आई की पोजीशन यहाँ पे कितनी होती है, ठीक है, आई की पोजीशन यहाँ पे थ्री होती है तो थ्री आ जाएगा, सी थ्री यहाँ भी आ जाएगा। उसके बाद आर अट्ठारह होता है, आठ एक नौ आ गया, और यू की पोजीशन यहाँ पे फाइव होती है तो फाइव आ जाएगा। तो आप देखें ये ऑप्शन होगा सेवन टू three nine five three two one zero. तो आपको यहाँ पे ऑप्शन फर्स्ट ऑप्शन नज़र आएगा, ये आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, समझ में आया आपको लॉजिक? ठीक है, समझ में आ गया होगा। अगर यहाँ पे आप पहले खुद से करें फिर देखें क्या है सॉल्यूशन। तो यहाँ पे प्रॉमिस को लिखा गया है P R O M I S E, promise को लिखा गया है W X T Q L U F. ठीक है, तो यहाँ पे आप देखें पी से डब्लू गया तो प्लस सेवन किया गया, आर से एक्स है तो प्लस सिक्स है, ओ से टी है तो आपका कितना है प्लस सिक्स है, ओ से टी है ना यहाँ पे, ओ आपका पंद्रह प्लस फाइव है, फिर आपका प्लस फोर है, फिर आपका प्लस थ्री है, फिर प्लस टू प्लस वन। ठीक है, सिंपल है यहाँ पे plus seven plus six plus five है। तो एम में आप करें प्लस सेवन करेंगे तो आपके पास आपके तेरह सात बीस होता है तो टी आ जाएगा, टी आ जाएगा तो आपके दोनों ऑप्शन एलिमिनेट हो गए। अब आप इसे ई देखें, ई के बाद आपका प्लस कितना है सिक्स है, तो प्लस सिक्स करेंगे तो इलेवन आएगा तो के आएगा, तो टी के से स्टार्ट होगा, पहला ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा। फिर भी आप इसे कर लीजिए, प्लस सिक्स होगा प्लस फाइव होगा तो क्यू हो जाएगा, प्लस फोर होगा एक्स हो जाएगा, फिर एल होगा, फिर पी और लास्ट में आपका एच हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ गया होगा आपको। ठीक है, सिंपल सा क्वेश्चन है, तो आपको plus seven plus six plus five ऐसे करना है, लॉजिक आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट आप देखें यहाँ पे क्या हो सकता है। तो यहाँ पे अम्ब्रेला को लिखा गया है U M B R E L L A, तो अम्ब्रेला को लिखा गया है वी वी एन सी, ये तो शायद प्लस वन प्लस वन लिखा गया है, एस डी के के जेड। तो ये तो आपका यहाँ पे क्या लिखा गया है, यहाँ पे आपका प्लस वन है, यू प्लस यू, यू में आप प्लस वन करेंगे वी आएगा, ये आपका प्लस वन है, बी में प्लस वन है और आर में आपका प्लस वन है और ई में आपका यहाँ पे माइनस वन है, यानी कि शुरू के चार आपके माइनस प्लस वन है, लास्ट माइनस वन है। ठीक है, लास्ट के चार माइनस वन है, तो समझ में आ गया। तो यहाँ भी आप देख सकते हैं शुरू के चार प्लस वन है, लास्ट में माइनस वन है। तो मॉन्यूमेंट का क्या हो जाएगा, M O N U M E N T, इसका क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे शुरू के चार प्लस वन तो एम एन हो जाएगा, ओ पी एन ओ हो जाएगा, यू के पास भी आ जाएगा और यहाँ पे माइनस वन होगा तो आपका एल आएगा, यहाँ पे आपका माइनस वन होगा, डी आएगा, यहाँ पे एम, यहाँ पे एस। तो ये ऑप्शन देखें कौन सा ऑप्शन है। ठीक है, तो ऑप्शन आपको नज़र आएगा first option N P O V L D M S. ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर टॉपर को लिखा गया है, टॉपर को सिक्सटी सिक्स लिखा जाता है और आपको मार्क को ये सिक्सटी वन है तो इंड्यूस को बताना है। तो यहाँ पे सबसे पहले मार्क को करके देख लेते हैं। मार्क को आप करेंगे तो मार्क का आपका सम करेंगे तो आपका कितना आ जाएगा, ठीक है, मार्क पे आप सम करेंगे तो आपका आ जाएगा थर्टीन, थर्टीन प्लस आपका वन हो जाएगा प्लस अट्ठारह प्लस इलेवन। तो इसे करेंगे तो ये आपका आ जाएगा अट्ठारह एक उन्नीस एक बीस तीस फोर्टी थ्री आ जाएगा। तो जबकि यहाँ पे सिक्सटी वन है, तो यहाँ पे कुछ और हो सकता है। तो यहाँ पे अपोजिट का सम करके देख लेते हैं, ठीक है। तो अपोजिट का सम हो सकता है यहाँ पे, यहाँ पे अपोजिट का सम करेंगे, ठीक है। ये इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि इसमें अल्फ़ाबेट कम है तो ये जल्दी हो सकता है, ठीक है। यहाँ पे आपका एम का अपोजिट आपका एन होता है चौदह प्लस छब्बीस प्लस आर का अपोजिट आपका आई हो गया नाइन प्लस के का अपोजिट पी सोलह। तो इसका मैं सम करूँगा तो इसका सम आ जा रहा है आपका छः छः बारह चार सोलह सोलह पच्चीस सिक्सटी फाइव आ जा रहा है। तो सिक्सटी फाइव में से ये आपके चार चार अल्फ़ाबेट हैं, तो चार को माइनस कर दूंगा तो आपके पास सिक्सटी वन आ गया। तो ये लॉजिक है। तो इस लॉजिक से इंड्यूस को करूँगा तो इंड्यूस में मैंने अपोजिट लिखना है। तो सबसे पहले अट्ठारह आई का, एन का आपका अपोजिट तेरह, फिर आपका तेईस प्लस सिक्स हो गया एफ, फिर सी आपका चौबीस, ई का आपका बाईस। तो इसका सम मैं करूँगा तो सम आपका आ जाएगा एक सौ छः, और इसमें से मेरे को जितने अल्फ़ाबेट है उतने माइनस करने हैं, तो माइनस सिक्स करूँगा तो सौ आ जाएगा। तो इसका आंसर आपका सौ आ जाएगा। आप टॉपर को भी करके देख सकते हैं। इसका जो आपका टॉपर को आप करेंगे तो यहाँ पे भी आपका जो सम आएगा वो सेवेंटी टू आएगा, ठीक है। सेवेंटी टू में से आप माइनस सिक्स करेंगे तो आपका सिक्सटी सिक्स आ जाएगा, ठीक है। इसे आप कर सकते हैं। तो ये आपको लॉजिक मैंने बता दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है आपका, ठीक है, आप देखें जो अल्फ़ाबेट यहाँ है वही अल्फ़ाबेट यहाँ है, तो यहाँ पे कौन सा ऑर्डर हो सकता है, ठीक है। ऑर्डर भी मुझे समझ में आ गया, डिसेंडिंग ऑर्डर यानी कि आपका कह सकते हैं घटते हुए क्रम में है, decrease. T O U C H, touch को लिखा गया है, देखो सबसे बड़ा यू आता है, यू लिखा है, उसके बाद आपका क्या है टी आता है, टी लिखा है, फिर ओ है, फिर एच है, फिर सी है। तो यहाँ पे आप कह सकते हैं डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखा गया है। तो उसके बाद पी एल ए एन टी को लिख लीजिए। तो सबसे बड़ा यहाँ पे कौन सा होगा, सबसे बड़ा आप टी आएगा, ठीक है, टी आएगा, फिर आपके पास पी आएगा, पी के बाद एन, फिर एल ए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा T P N L A. तो T P N L A आपका सेकेंड ऑप्शन आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको ये भी पता चल गया किस तरीके से दिया गया, डिसेंडिंग ऑर्डर में दिया गया है, तो आप इस तरीके से इसे कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है फ्रोजन को आपको 504 लिखा है, टॉन्सिल को 756 लिखा है। तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पे आपको पता है यहाँ पे आपका इनका सम का मल्टीप्लाई होगा कहीं ना कहीं, ठीक है। तो यानी कि सम को ऐड करेंगे फिर उसका हो सकता है इनके जितने यहाँ पे अल्फ़ाबेट दिए हैं इससे मल्टीप्लाई हो। तो यहाँ पे आप देखते हैं एफ की पोजीशन सिक्स है, प्लस अट्ठारह प्लस पंद्रह, फ्रोजन का हम कर रहे हैं तो पंद्रह प्लस आपका छब्बीस प्लस पाँच प्लस चौदह। तो इसका आप सम करेंगे तो इसका सम आपके पास आ जाएगा एट्टी फोर। एट्टी फोर को आप सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो छः चौको चौबीस की चार, दो आठ छः अड़तालीस और दो पचास, पाँच सौ चार आ गया। तो आपने देखा, तो यहाँ पर क्या है, इसका लॉजिक क्या है, आपको अल्फ़ाबेट का सम करना है और फिर जितने अल्फ़ाबेट है उससे मल्टीप्लाई कर देना है। तो यहाँ पे आप टॉन्सिल को करके देखेंगे तो आप देखें एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो ये सात है तो ये सात का मल्टीपल होगा, ठीक है। तो ये है भी, आप टॉन्सिल को करके देख लीजिए, ठीक है। टॉन्सिल को आप कैसे करेंगे, टी, इसे मैं कर लिख के दिखा देता हूँ आपको टॉन्सिल को, ठीक है। यहाँ पर टी, टी की पोजीशन आपकी कितनी होती है, टी की आपकी पोजीशन होती है, टी की आपकी पोजीशन होती है बीस, बीस आपका पंद्रह, पंद्रह के बाद आप कह सकते हैं इसका कितना होता है पंद्रह, सॉरी प्लस करना है, पंद्रह चौदह उन्नीस नाइन बारह और आपका उन्नीस, ठीक है। इसका आप सम करिए और सम को आप सात से मल्टीप्लाई कर लीजिए, ठीक है। तो आपका आंसर जो आ जाएगा वो आपका सात सौ छप्पन आ जाएगा, ठीक है। तो आप देख सकते हैं, इसको आप करें खुद से सम करके इसे करें। मैं आपको सीधे आंसर बताता हूँ, मरीन का करके बताता हूँ, ठीक है। लॉजिक मैंने आपको बता दिया, पोजीशन का सम और जितने आपकी, जितने आपके अल्फ़ाबेट हैं उससे मल्टीप्लाई। तो मरीन को आप करेंगे तो M A R I N E, तो मरीन को आप करेंगे तो यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, एम का आपकी पोजीशन होती है तेरह प्लस एक प्लस अट्ठारह प्लस नौ प्लस चौदह प्लस पाँच। तो इसका आप सम करेंगे तो इसका सम सिक्सटी आ जाएगा और इसको छः से मल्टीप्लाई करेंगे तो छः आपके अल्फ़ाबेट है, छः छक्का छत्तीस, तीन सौ साठ आ जाएगा, जो कि आपका थर्ड ऑप्शन है, ठीक है। समझ में आ गया आपको किस तरीके से करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है आपका लेंसर को लिखा गया, ठीक है। वही अल्फ़ाबेट जो यहाँ पर है वही अल्फ़ाबेट लिखे हैं, क्रॉस पैटर्न हो सकता है, L A N C E R. Lancer को लिखा गया यहाँ पे N A L R E C, ठीक है। तो यहाँ पे कैसे लिखा गया, N L A C R E, ठीक है, सिंपल है ये तो। नॉर्वे को कैसे लिख देंगे आप, आर आर एन ओ, ठीक है, आर ओ एन हो गया, और यहाँ पे आपका वाई ए डब्ल्यू, तो ये वाई ए डब्ल्यू हो जाएगा, R O N Y A W इसका आंसर हो जाएगा। आप देखें R O N Y O W second इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को आप करें, ठीक है, यहाँ पे देखें कैसे होगा। तो यहाँ पे आपको ऑनर को सेवेंटी फोर लिखा गया, मैं इसको करता हूँ, ठीक है, ये थोड़ा स्मॉल है। तो यहाँ पे अगर इसको मैं करूँगा तो यहाँ पे आप देखेंगे, यहाँ पे अगर इसकी पोजीशन का सम करेंगे तो ये आठ प्लस पंद्रह प्लस चौदह प्लस पंद्रह प्लस इक्कीस प्लस अट्ठारह, तो ये आपका जो सम आ जा रहा है ये आपका इक्यानबे आ जा रहा है। तो यहाँ पर ये लॉजिक नहीं होगा, अब अपोजिट का सम करके देख लेते हैं, ठीक है। अपोजिट का सम करेंगे तो अपोजिट का सम भी आपका लगभग उतना ही आएगा, ठीक है। तो एच का अपोजिट आपका होता है एस एस होता है तो उन्नीस हो गया, ओ का अपोजिट आपका बारह, ठीक है, एन का तेरह हो गया, यहाँ पे बारह हो गया, प्लस छः प्लस नाइन, तो इसका सम करेंगे तो इस सम आपका आ रहा है सेवेंटी वन, जबकि यहाँ पे सेवेंटी फोर है, तो यहाँ पे प्लस थ्री कर लेते हैं तो ये आपका आ जाएगा सेवेंटी फोर आ जाएगा। तो इस तरीके से हो सकता है। इसको कर लेते हैं हेवन को, H E A V N, ठीक है, तो सेम आप यहाँ भी करके देख लीजिएगा, H E A V N, यहाँ पे करेंगे तो यहाँ पे एच का आपका जो है, एच का अपोजिट उन्नीस है, फिर बाईस है ई का, फिर ए का छब्बीस प्लस फाइव प्लस बाईस प्लस थर्टीन, तो इसका सम करेंगे तो इसका सम आपका आ जाएगा, इसका सम आ जाएगा वन जीरो सेवन, और हमें तीन ऐड करना है तो तीन ऐड कर लेते हैं, तीन ऐड करेंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, एक सौ दस आ जाएगा। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो आपका एक सौ दस हो जाएगा, सेकेंड ऑप्शन, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है बर्थ को लिखा गया है, ठीक है, देखें आप क्या है, B I R T H, birth को लिखा गया है two five twelve nine seven nineteen. तो यहाँ पे जो है, यहाँ पे मुझे ये नज़र आ रहा है बी का अपोजिट होता है वाई, ठीक है, तो बी का अपोजिट लिखा गया, अपोजिट बी का अपोजिट वाई है, और आई को बारह, ठीक है, आई में आपका प्लस तीन कर दिया गया है, ठीक है। आर का अपोजिट आई होता है तो यहाँ पे नेक्स्ट फिर अपोजिट लिखा है, फिर टी का अपोजिट आपका बीस लिखा गया है, ठीक है, टी का अपोजिट जी होता है सेवन लिखा गया है, और एच का अपोजिट एस उन्नीस। तो यहाँ पर क्या किया गया, तो यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर जो है आपका सारे कॉन्सोनेंट जो हैं उनका अपोजिट लिखा गया, अपोजिट की पोजीशन लिखी गई है, और जो वॉवल है उसमें आपका प्लस तीन किया गया है, तो वॉवल आई है प्लस तीन है। तो डेविल में हम करके देख लेते हैं D E V I L, तो डी का अपोजिट आपका तेईस होता है, ठीक है, तेईस लिखा गया है। तो ई आपका वॉवल है, तो ई में ई की पोजीशन फाइव होती है, उसमें प्लस तीन करना है, मैंने आपको बताया वॉवल में प्लस तीन है तो यहाँ पे आठ आ गया है। और उसके बाद आप देखें वी है, इसका आपका वी का फाइव अपोजिट आई आ गया, इसमें भी आपका क्या करना है, प्लस तीन करना है, तो नौ तीन बारह और एल का अपोजिट हो पंद्रह। तो लॉजिक आपको समझ में आ गया। अब आप ग्लोरी का कर सकते हैं, ग्लोरी का कैसे करेंगे, ठीक है, जी का अपोजिट होता है आपका बीस, तो बीस लिख दिया, ठीक है। एल का अपोजिट होता है आपका ओ, ठीक है, ओ आपका पंद्रह आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपका ओ, ठीक है, ओ है, ओ आपका क्या है, मैंने आपको बताया ओ आपका वॉवल है, उस पर प्लस तीन करना है तो ओ आपका पंद्रह होता है, पंद्रह तीन अट्ठारह आ जाएगा, और आर का आपका अपोजिट होता है नाइन और यहाँ पे टू आ जाएगा। तो आपका आंसर जो आ जाएगा बीस पंद्रह अट्ठारह नौ दो। तो फर्स्ट ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे आपने देखा क्या लॉजिक है, कंसोनेंट का तो अपोजिट लिखना है और जो फॉवल है उसमें प्लस तीन करना है। तो ये लास्ट क्वेश्चन है, तो इसे आपको खुद से करना है और कमेंट करना है इसका आंसर क्या है। तो इसे आप खुद से करें और कमेंट करें। और वीडियो अगर आपको पसंद आ रही है, आपको सॉल्यूशन मिल रहा है क्वेश्चन का, तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। लंबी वीडियो है क्योंकि ज़्यादा क्वेश्चन है और इसमें टाइम भी लगेगा क्योंकि आपको समझाना भी है, तो इसलिए आप इसे पूरा देखें और शेयर ज़रूर करें। Thank you.